नमस्कार, मैं सुनील वर्मा आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर। आप सभी को गुड आफ्टरनून, आप सभी को गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर, जहां पर आज से हम एक नई जर्नी स्टार्ट करने जा रहे हैं। नई जर्नी किसकी है? यह है इंडियन ज्योग्राफी अर्थात भारत के भूगोल के। भारत के भूगोल को, इंडियन ज्योग्राफी को इससे पहले हो सकता है आपने पढ़ा भी हो और हो सकता है ना भी पढ़ा हो। अगर आप पढ़े होंगे तो आपको फर्क बहुत स्पष्ट महसूस आएगा, क्योंकि इंडियन ज्योग्राफी पढ़ने का जो डिसिप्लिन है, हम उस डिसिप्लिन को यहाँ पर फॉलो करेंगे, उसके साइंस को हम यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। तो आपका स्वागत है इंडियन ज्योग्राफी की इस क्लास में, जो इंडियन ज्योग्राफी की आज पहली क्लास है। यहीं से हम अपनी जर्नी को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोग जुड़े हुए हैं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform Unacademy पर, जहां पर इंडिया के टॉप educator एक ही platform पर आपको पढ़ा रहे हैं। जैसा कि आप टाइटल दे सकते हैं, हम बात करने जा रहे हैं IAS के लिए भारत का भूगोल, अर्थात यहाँ पर जो कंटेंट की गहराई होगी वह स्पेशली किसके लिए है, वह है सीएसई अर्थात सिविल सर्विसेज एग्जाम के लिए। तो स्वाभाविक है अधिकांश लोग उसी परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे। जिन लोगों को सिर्फ फैक्ट चाहिए तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा, फैक्ट तो जरूर मिलेगा लेकिन वह कॉन्सेप्ट के साथ मिलेगा। तो अगर आप जल्दी में आए हैं कि इंडियन ज्योग्राफी दो से तीन क्लासेस में ख़त्म हो जाएगी तो आप क्लास को छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो कंटेंट की गहराई है वह किस लेवल की होगी, वह सीएसई अर्थात सिविल सर्विसेज एग्जाम के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि आप गंभीर होंगे अपने लक्ष्य के प्रति और इसी जर्नी को आप आगे बढ़ाएंगे। जो बच्चे पहली बार मुझसे जुड़ रहे हैं, स्वाभाविक है स्वाभाविक है उनकी जिज्ञासा मेरे विषय में जानने की होगी। तो मेरा नाम सुनील वर्मा है। मैं पिछले आठ वर्षों से मुखर्जी नगर दिल्ली के सबसे प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थानों का फैकल्टी रहा हूं। आपने मुझे मुखर्जी नगर के सबसे प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थानों में ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही मोड में पढ़ाते हुए देखा है, सुना होगा। मेरा जो एक्सपीरियंस है, इसका जो लाभ है आप अब अनअकैडमी के माध्यम से उठा सकते हैं, अर्थात आप मुझसे जुड़ सकते हैं, अनअकैडमी से जुड़ सकते हैं। यह मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहीं पर आपको इस क्लास की पीडीएफ, नोट्स और अन्य क्लासेस की सूचनाएं और नोट्स प्राप्त आपको होंगे। इस टेलीग्राम चैनल का नाम है सुनील वर्मा अनअकैडमी, आप सर्च भी कर सकते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप इसको ज्वाइन भी कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको सुनील वर्मा अनअकैडमी करके आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहीं पर आपको क्लास की सूचनाएं, पीडीएफ, नोट्स वगैरह सब मिलेंगे। यहाँ पर आप मुझे पर्सनल मैसेज भी भेज सकते हैं। पर्सनल मैसेज किस चीज़ का, अगर आपको कोई भी अनअकैडमी।
का कोर्स लेना हो, अनअकैडमी का कोई भी कोर्स आप लेना चाहते हो तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, मुझे मैसेज कर सकते हैं। देख सकते हैं अनअकैडमी इस समय खास ऑफर आपके लिए लेकर आया है। इसमें क्या करना है आपको, अगर आप एक साल का कोर्स लेते हैं तो थ्री मंथ्स का एक्सटेंशन आपको मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा। एक सेकेंड मुझे दीजिए। वहीं पर आप देख सकते हैं अगर दो साल का कोर्स लेते हैं तो छह माह का अधिक एक्सटेंशन मिलेगा, अर्थात ढाई साल का कोर्स आपको मिलेगा। आप कोई भी अनअकैडमी का कोर्स लेंगे, आपको क्या करना है, ये कोड ध्यान रखना है, S U N I L V, Sunil V code आपको यूज करना है। इस कोड को यूज करते ही आपको सबसे पहले मेरा गाइडेंस प्राप्त होगा। गाइडेंस वह होगा जिसमें मैं आपसे कम्युनिकेट करके मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको पढ़ना है, और आप देखिएगा आप अपने आप को अन्य स्टूडेंट्स से अलग महसूस करेंगे, फर्क महसूस करेंगे और देखेंगे कि आपकी जो लर्निंग कैपेसिटी है, जो आपकी पर्सनालिटी है, वो कैसे आगे बढ़ रही है। यहां पर देख सकते हैं कॉम्बैट एक्सटेंशन वीक है। अगर इस समय आप कोर्स लेते हैं और इस कोड को यूज करते हैं तो आप देख सकते हैं आप इतने पैसे की बचत भी करेंगे और प्लस आप इतने मंथ्स का एक्सटेंशन प्राप्त करेंगे। तो अनअकैडमी से जुड़ने का शानदार अवसर है, इसको मिस मत कीजिए। कोई भी कोर्स लेना है आप मुझे क्या कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं टेलीग्राम पर। देख सकते हैं आठ मई को यहां पर कॉम्बैट का आयोजन हो रहा है, इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए आपको और आपको यहां पर भी सेम वही कोड यूज करना चाहिए। अगर आप टेस्ट सीरीज को अपनाना चाहते हैं तो उसके लिए अनअकैडमी का लाइट Subscription है, यहां पर भी सेम कोड के माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये हमारे टॉपर्स की सूचना है जिसमें हम मान सकते हैं अगली बार आपका भी नाम होगा, अगर आप सही से मेहनत कर रहे हैं तो आप डिजर्व भी करते हैं। ये आइकॉनिक Subscription की जानकारियां हैं। Iconic Subscription Unacademy का सबसे खास Subscription होता है जिसमें आपको इतनी अधिक सुविधाएं मिलती हैं, इतना स्टूडेंट फ्रेंडली है बैच होता है जिससे आप उम्मीद से ज्यादा आपको चीजें यहां पर मिलेंगी। बस ये समझ लीजिए कोई भी ऑफलाइन कोचिंग भी इतनी सुविधाएं आपको नहीं दे सकती जितना जब आप आइकॉनिक Subscription लेते हैं तो आपको मिलती। क्या क्या फीचर्स हैं कुछ लिखे हुए हैं, बाकी डिटेल के लिए आप मुझे क्या कर सकते हैं, टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं जिसका नाम मैंने बताया, नाम है सुनील वर्मा अनअकैडमी। मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मेरा एक्सपीरियंस देख लीजिए और साथ ही साथ मेरी क्लासेस करके आप फर्क महसूस कीजिए। अगर आपको लगता है सर हमें कोर्स तो लेना है लेकिन अभी हमारे पास एक ही साथ इतने पैसे नहीं है, तो उसके लिए भी कोई चिंतित होने की बात नहीं है। आप लोन फॉर UPSC CSE के विकल्प से भी आगे बढ़ सकते हैं। इसमें क्या होगा, जो कोर्स का फी है उसको ईएमआई में कन्वर्ट कर दिया जाता है और मंथली बेसिस पे आपको छोटे-छोटे अमाउंट में पे करना होता है। इसके लिए भी आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। चलिए हम आ जाते हैं अपने क्लास पर और इसमें आज हम बात करने वाले हैं वह है IAS के लिए भारत का भूगोल।
तो देखिए इस क्लास में, चूंकि मैंने कहा ये पहली क्लास है, ये पहली क्लास में आज आपको यह फर्क महसूस होगा कि आखिर इंडियन ज्योग्राफी को हमें कैसे पढ़ना चाहिए। मुझे नहीं पता इससे पहले कि आपने मेरी क्लासेस देखी हैं कि नहीं देखी। अगर नहीं देखे होंगे तो इस क्लास के बाद आप उसको देखेंगे, ऐसा मैं भरोसा करता हूं। अगर क्लासेस अच्छी लगेंगी तो स्वाभाविक है आप अन्य क्लासेस को देखने का प्रयास करेंगे। मेरा जो एक्सपीरियंस है उसका लाभ अब आपको इस क्लास में मिलेगा। इंडियन ज्योग्राफी को हमने स्टार्ट किया है, कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी इसको फिनिश किया जाए। अब देख लीजिए, ये हमारे पास दो मैप हैं, कहने के लिए मैप हैं, और अगर हमें इंडियन ज्योग्राफी पढ़ना है तो हमारे पास कई विकल्प हैं। एक विकल्प क्या है कि हम इसकी बेसिक जानकारी ले लें और आपसे कहें कि प्रीलिम्स में इतना ही आता है, इतने से काम चला लो। दूसरा विकल्प यह है कि हम क्या करें, UPSC CSE के अर्थात सिविल सर्विसेज एग्जाम में जो क्वेश्चंस आ चुके हैं, चाहे वह प्रीलिम्स के लेवल के हों या मेंस के लेवल के हों, दोनों ही क्वेश्चंस को हम देखें और दोनों क्वेश्चंस के अर्थात प्रीलिम्स और मेंस के क्वेश्चंस को देखकर फिर हम समझें कि आखिर कितने डेप्थ में हमें जाना है। तो अगर आप क्वेश्चंस को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यह इंडियन ज्योग्राफी सिर्फ मैप को देखने का ज्योग्राफी नहीं है। यहां पर आपको 40 से 50 फैक्ट हर क्लास में नहीं इकट्ठे करने। यहां पर दरअसल आपको ऐसा एक कॉन्सेप्ट क्लियर करना है अपने दिमाग में, इतना अच्छे तरीके से इस इंडिया के मैप, इसकी ज्योग्राफी को आपको बैठा लेना है। जब आंख आप बंद करें और आपसे कोई भी चीज पूछ ली जाए, कोई भी चीज का मतलब है कि चाहे वह किसी चोटी की बात की जाए, किसी दर्रे की बात की जाए, किसी सागर, किसी खाड़ी क्षेत्र की बात की जाए, किसी शहर की बात की जाए, किसी राज्य की बात की जाए, किसी जंगली क्षेत्र की बात की जाए, किसी खनिज संसाधन की बात की जाए, किसी उद्योग की बात की जाए, सबके लिए आपके दिमाग में तुरंत क्या हो जाना चाहिए, इमेज छप जाना चाहिए। अगर इंडियन ज्योग्राफी पढ़ने से पहले, अगर आप इंडियन ज्योग्राफी पढ़ने से पहले आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो भी आपको इस क्लास में यही लेवल देखने को मिलेगा। बस आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा धैर्य रखना होगा। धैर्य किस चीज का रखना होगा, सीखने का रखना होगा। और सीखने के लिए मेरी क्लास में सबसे इंपॉर्टेंट है वह है आपको एटलस साथ में रखना होगा। तो अगर आज आपके पास एटलस नहीं है तो आप किसी भी पब्लिकेशन का एटलस ले लीजिएगा जो आपको अच्छा लगता हो, जिसका कलर अच्छा लगता हो, जिसके टेक्स्ट अच्छे लगते हो, आप ले लीजिएगा। और जब आप उसको ले लेंगे तो जब मैं बार-बार आपसे कहूंगा इस चीज की लोकेशन देखिए, आप देखिएगा एटलस और यह जो कंटेंट है इसका जो मिक्स आपके पास पूरे दिमाग में जो इमेज बनेगी वह इतनी शानदार होगी कि आप जितना इंडियन ज्योग्राफी के विषय में जानते हैं इससे कई गुना आप जान जाएंगे। भारत हमारा देश, आपका देश है, लेकिन अगर हम उसको सिर्फ क्या करें, किताब के हिसाब से, सिलेबस के हिसाब से, अपने हिसाब से हम सोचें कि नहीं हमें इतना ही पढ़ लेना ये बहुत है, तो हम अपने देश के साथ गलत कर रहे हैं।
हमें अपने देश के विषय में इतना जरूर पता होना चाहिए जिससे प्रीलिम्स के क्वेश्चंस, मेंस के क्वेश्चंस और इंटरव्यू में जब भी हमें किसी भी टॉपिक पर बात करना हो तो हम मजबूत तथ्यों के साथ अपने देश को प्रेजेंट कर सकें, रिप्रेजेंट कर सकें। और आपको यही प्रयास हर क्लास में करना है। अगर आप यह कर ले गए, आप विश्वास कीजिए, आप अगर मेरे साथ मेहनत कर ले गए तो आप यही करेंगे। चलिए हम अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, सबसे पहले सिलेबस क्या है आप इसको देख लीजिए। यह हमारा सिलेबस है भारत के भूगोल का, क्या-क्या पढ़ना है आप देख लीजिए, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, मैं हर चैप्टर को अलग-अलग नहीं पढ़ाऊंगा। अगर आपको ज्योग्राफी पढ़ना है तो एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी भी पूरे ज्योग्राफी को चैप्टर के हिसाब से नहीं पढ़ सकते, चैप्टर के हिसाब से नहीं पढ़ सकते। हमें क्या करना होगा, हर चैप्टर को इंटरलिंक करना होगा। तो आइए सबसे पहले ये जो सिलेबस आपका लिखा हुआ है, यहीं पर कुछ मैं बेसिक नियम आपको इंडियन ज्योग्राफी पढ़ने का मैं बता देता हूं, जिसको आपको फॉलो करना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि जब आप क्वेश्चंस देखें इंडियन ज्योग्राफी के, तो क्वेश्चंस देखते ही आपको ऑप्शन ना देखना पड़े, आंसर आपके दिमाग में हो। अगर ऐसा आप करना चाहते हैं तो बस कुछ चीजों का आपको ख्याल रखना होगा। सबसे पहले, सबसे पहले चूंकि मैं क्लास ले रहा हूं इसलिए मैं अपने हिसाब से आपको स्टडी बताऊं। सबसे पहले हमें क्या करना है, एक चीज अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि रटना मना है, रटना मना है। फैक्ट जितने भी आएंगे, फैक्ट जितने भी आएंगे, मेरी जिम्मेदारी है उसके पीछे के कॉन्सेप्ट्स को बताने के। अर्थात जो भी फैक्ट हैं उसके पीछे का कुछ ना कुछ कारण है, कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट को आपको समझना होगा। तो मेरी क्लास में आपको सिंगल लाइन भी रटना नहीं। अगर आप रट कर चाहते हैं कि नहीं हम पूरा इंडियन ज्योग्राफी तैयार कर लेंगे, तो मैं आपसे एक और रिक्वेस्ट करूंगा, आप क्या कीजिए, उस रटने की पद्धति में, उस रटने की पद्धति में समझने की प्रक्रिया को जोड़ दीजिए। आपका जो आउटपुट है वह क्या हो जाएगा, बेस्ट। तो सबसे पहले रटना मना। दूसरा, मेरी क्लास में हमेशा आपको क्या करना है, मैप के साथ आना है। मैप अर्थात एटलस के साथ आना है। जब भी आप क्लास में आइए एटलस के साथ आइए, एटलस आपके पास होना चाहिए। मैं किसी भी पब्लिकेशन को प्रमोट नहीं कर रहा हूं, इसलिए मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा कि आप कोई खास और जो है कि एटलस लीजिए, जो आपको अच्छा लगता है वह ले लीजिए, वह ले लीजिए, ठीक है। तीसरा काम आपको क्या करना है, आपके पास कॉपी और किताब रखना है, कॉपी रखना है और पेन रखना है। कॉपी और पेन रख लीजिए, किताब मत। कॉपी और पेन किस लिए रखना है, पीडीएफ तो आपको मिलेगा, नोट्स तो आपको मिलेगा, लेकिन मैं हर पॉइंट को जब एक्सप्लेन करूंगा तो उसको जो आप समझ पाए हैं आप उसको अपने लैंग्वेज में लिखने का प्रयास करेंगे। इससे क्या होगा, आप क्लास में जुड़े रहेंगे और साथ ही साथ आप कुछ नोट्स तैयार कर रहे होंगे। तो जब आप सुन रहे हैं और लिख रहे हैं, इससे क्या होगी, आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगी। तीसरा क्या काम करना है आपको, अगला, हर टॉपिक को, हर टॉपिक को इंटरलिंक करना है। हर टॉपिक को इंटरलिंक करने का मतलब क्या है, हमने मान लो आज यह टॉपिक कंप्लीट किया, भारत का सामान्य परिचय, तो जब हम जलवायु पढ़ें तब भी इस चैप्टर को यूज करें, जब हम अपवाह तंत्र पढ़ें तब भी इस चैप्टर को यूज करें, और जब मान लो हमने ये सभी चैप्टर यहां तक पढ़ लिया, तो जब हम भारत की मिट्टी को पढ़ें तब भी इसको यूज करें, फिर इसको यूज करें, फिर इसको यूज करें, और सभी चैप्टर्स को यूज करें। क्योंकि अगर आप इंडियन ज्योग्राफी को टुकड़ों में बांट कर अगर पढ़ोगे तो क्या होगा, यह फैक्ट फैक्ट के रूप में रह जाएगा, कॉन्सेप्ट नहीं बनेगा। हमें सबसे, हमें क्या करना है, हर टॉपिक को इंटरलिंक करना है। जब आप इंटरलिंक करोगे तब आपको पता चलेगा कि आखिर भारत में, भारत की ज्योग्राफी में जो कुछ हो रहा है वो कैसे एक दूसरे से कनेक्ट है। आप मानसून पढ़ो, आप मानसून पढ़ते हो और मानसून को डायरेक्ट आप क्या कहो कि हमारा वो अलग चैप्टर है। जब मानसून आप पढ़ोगे तो भारत की जलवायु आपको पढ़ना पड़ेगा, भारत का सामान्य प-, जो है कि परिचय उसको पढ़ना पड़ेगा, भारत के अपवाह तंत्र का भी सहारा आपको लेना पड़ेगा, भारत का जो भू आकृतिक विभाग है इसको भी यूज करना पड़ेगा। यह आपके ऊपर है कि आप कितनी शिद्दत के साथ, कितनी गहराई के साथ टॉपिक को आप इंटरलिंक करते हैं। तो हर टॉपिक को क्या करना है, आपको इंटरलिंक करना है। इसीलिए जब मैं आपसे कहूं कि इस तरह से सोचिए, किसी खास एंगल में मैं सोचने पर मजबूर करूं, तो आपको सोचना होगा। बस इतने काम कर लीजिए और आप देखिएगा इसका जो रिजल्ट है, उसका जो रिजल्ट है वह यह होगा कि इंडियन ज्योग्राफी के प्रश्न जब आपके सामने आएंगे ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है बच्चों, चलिए तो हम अपनी जर्नी को स्टार्ट करें, आगे बढ़े। प्लीज एक बार कंफर्म कर दीजिए, प्लीज एक बार कंफर्म कर दीजिए, प्लीज एक बार कंफर्म कर दीजिए, आप मुझे सुन पा रहे हैं ना, देख पा रहे हैं कि नहीं? ठीक है, गुड। चले तो अब हम जो है कि क्या करते हैं, अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। देखो ये जो सिलेबस है ये आपके सामने है, इसमें पढ़ने वाला कुछ नहीं है, ये आपको हमने दिखा दिया है। इससे आपको भरोसा हो जाए कि आखिर हमें कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने होते हैं। आप खुद से पढ़ रहे हो कोई दिक्कत नहीं, किसी भी तरह से पढ़ो, बस आपको क्या करना है, पढ़ना है। चलिए हम जर्नी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप इंडिया का मैप देख लीजिए, इंडिया का मैप ध्यान से देख लीजिए। अब कुछ लोग कहेंगे सर इंडिया के मैप को हम देखें हैं, मैं कहूंगा मेरे साथ देखिए। मेरे साथ इसलिए देखिए क्योंकि इसके साइंस को समझना है, इसी की ज्योग्राफी को हमें समझना है, और इसकी जो ज्योग्राफी है उसमें साइंस है, उसी साइंस को हमें समझना है। अब देखिए आप यहां से देखना चालू कीजिए, यहां से देखिए। सबसे पहले आपको मैं राज्य दिखा देता हूं। राज्य इसलिए दिखा रहा हूं ताकि मैं आगे राज्यों का नाम जिक्र करूं तो बहुत से बच्चे ऐसे होंगे कि उनको पता नहीं होगा उसके पड़ोस वाला राज्य कौन सा है।
और मैंने कहा कि ज्योग्राफी कैसे पढ़ना है, सभी चीजों को इंटरलिंक करके पढ़ना है। मैं कोई एक राज्य नाम लूं, आपका इस पूरे मैप पर कमांड कैसे होने चाहिए। कोई आपसे सपने में भी पूछ ले कि इस राज्य की, अ, किसी खास राज्य की, मान लो इस राज्य की पूछ ले, इस राज्य की पूछ ले कि बाउंड्री किससे किससे लगती है, आप तुरंत बता सको। तो रटना नहीं है। आप कहोगे इसको रटना नहीं, रटना नहीं है, बार बार देखना है, बार बार देखना है। इसको कैसे देखेंगे? जैसे आप इस उम्र में क्या होते हैं, बहुत सी तस्वीरें आपको अच्छी लगती हैं, लगती होंगी बहुत सी तस्वीरें अच्छी, जिनको आप किताब के अंदर रखते होंगे। अब आप क्या करेंगे, अपने प्यारे देश को रखेंगे कि इस मैप को रखेंगे, और जब भी जब भी अंगड़ाई लेंगे इस मैप को देखेंगे। इस मैप को देखेंगे तो सबसे पहले आपको लद्दाख वाला क्षेत्र मिलेगा, उसके बगल में एक राज्य मिलेगा जिसका नाम है जम्मू कश्मीर, उसके बाद हिमाचल प्रदेश, फिर देखिए उत्तराखंड, फिर यहां पर आ जाइए, यहां पर आएंगे सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, यहां पर देखिए असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, फिर त्रिपुरा, फिर मेघालय, फिर जो कि वेस्ट बंगाल, फिर बिहार, फिर देखिए उत्तर प्रदेश, फिर यहां पर आप आ गए हैं दिल्ली, हरियाणा, और फिर पंजाब, फिर राजस्थान, फिर यहां पर गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, फिर यहां पर आ जाइए नीचे की ओर आइए आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटका, और फिर यहां पर तमिलनाडु, केरला। इस तरह से आप यहां पर आ चुके हैं। और जब यहां पर आ चुके हैं तो कभी भी एक गलती मत कीजिएगा कि यह जो हमारा सबसे खूबसूरत क्षेत्र है आप इसको मिस कर दें। कभी भी एक गलती मत कीजिएगा कि यह जो क्षेत्र है इसको मिस कर दें। कभी भी एक गलती मत कीजिएगा कि यह जो क्षेत्र है इसको मिस कर दें, क्योंकि जब हम क्या करेंगे, इनका जिक्र अगर हमने नहीं किया, द्वीपीय क्षेत्र का जिक्र नहीं किया, हमारी नॉलेज क्या है, अधूरी है। हम भारत के किसी भी क्षेत्र की ज्योग्राफी को मिस नहीं कर सकते। अब आपने इसको देख लिया, अब फिर आप इस मैप को देखिए, अब आप इस मैप को देखिए, इस मैप को देखेंगे तो आप देखिए इसमें बहुत से आपको पर्वत, नदियां और बहुत सी चीजें मिल रही होंगे। रटना नहीं है। अब देखो हम आगे क्या करेंगे कि हम आपको मैपिंग इस तरह से कराएंगे, आप आंख बंद करोगे, आंख बंद करोगे और आपसे कोई पूछेगा पर्वत का नाम बताओ, आप कहोगे रुको रुको रुको, एक पर्वत नहीं बताना है, मैं तो शुरू से यहां से स्टार्ट करूंगा, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, धौलाधर, शिवालिक ऐसे होते हुए और कहां पर आ जाएंगे हम, यहां जब पश्चिमी घाट के सबसे दक्षिण में अनई मुदई और कार्डमम की पहाड़ियों तक की जर्नी एक साथ करेंगे। जब हम नदियों की बात करेंगे, कोई आपसे पूछे कि यहां की एक नदी है उसकी विशेषता बताओ, कहो रुको रुको रुको, ऐसे नहीं, हम एक नदी नहीं, पांच मिनट का समय दो, हम यहां से पूरी नदियों को एक तरफ से उसको करते हुए आगे बढ़ेंगे। जब हमारे पास यह कॉन्सेप्ट होगा हमारे पास यह गहराई होगी तब हम क्या करेंगे, हम अपना रिजल्ट सिक्योर कर पाएंगे। हमें अपने रिजल्ट को सिक्योर करने के लिए हमेशा इस चीज का ख्याल रखना होगा कि हमारा फाइट किन बच्चों से है। हम उन बच्चों के साथ फाइट में उतर रहे हैं जो कि इंटरव्यू की स्टेज से फेल होकर आ रहे हैं, जो पांच वर्ष से पढ़ रहे हैं, जो तीन वर्ष से पढ़ रहे हैं, जिन्होंने मेंस दिया है, जिन्होंने इंटरव्यू दिया है, जो सेलेक्ट हैं लेकिन रैंक इंप्रूव करने के लिए आ रहे हैं, उनकी नॉलेज, उनका जो शार्पनेस है वो काफी ज्यादा है। तो कभी भी ये मत सोचिएगा कि यहां पर सौ लोग, दो सौ लोग हैं, इनमें फाइट है, इसमें से तो बहुत से लोग ऐसे होंगे जो सिर्फ कमेंट करने के लिए आएंगे। आप इनको मत देखिए, आप क्या कीजिए, अपनी गहराई, अपने लक्ष्य को देखिए और क्वेश्चंस को ध्यान दीजिएगा। जब हर कोई भी चैप्टर कंप्लीट होगा तो मैं क्या करूंगा, उससे कुछ प्रश्न आपसे सॉल्व करवाऊंगा। जब आप मेरे द्वारा सॉल्व कराए जा रहे प्रश्नों को सॉल्व कर लेंगे और कहीं के भी टेस्ट सीरीज को उठा लीजिएगा, उसके क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, मान के चलिएगा आप सही डायरेक्शन में। अगर क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पा रहे तो समझ जाइएगा कि मुझसे या आपसे कहीं ना कहीं गलती हुई है। तो आप फिर से एक बार वीडियो देख लीजिएगा, मुझसे गलती हुई होगी तो मुझे बताइएगा, और अगर आपने कोई पॉइंट मिस कर दिया होगा तो आप उसको क्या कर लीजिएगा, इंप्रूव कर लीजिएगा। ये देखिए, हमें बार-बार क्या करना है, इस मैप का सहारा लेना है। तो आ, आगे से आपको एक चीज और, आपको एक अपने पास एटलस रखना है, ठीक है, जो मैंने आपको बताया। दूसरा, एक आपको आउटलाइन मैप ले लेना है। आउटलाइन मैप, आउटलाइन मैप की एक किताब आती है दरअसल, उसमें क्या होगा, पूरा वर्ल्ड होता है और इंडिया का भी मैप होता है। तो आपको क्या करना है, ऐसे ही मैप पर काम करना है। जैसे जब मैं पर्वत बताऊंगा, मान लो मैंने यहां से जर्नी स्टार्ट की है ना, यहां से जर्नी स्टार्ट की, यहां से ऐसे किया, तो आपको क्या करना होगा, इसी पर माउंटेन्स दिखाने हैं, इसी पर रिवर्स दिखाने हैं, इसी पर मिनरल्स दिखाना है। अर्थात अब आपको टेक्स्ट लिख लिख कर इंडियन ज्योग्राफी को रटना नहीं है। अरे बच्चों, ज्योग्राफी एक साइंस है, अगर हमें उससे रटना पड़ जाए तो समझ सकते हैं हम अपने साथ गलत कर रहे हैं। ये देखिए, आपको ये नदियां दिख रही हैं, ये जो नदियां हैं अभी इस पर हैं, आगे चलकर किस पर आएंगे, इस पर आएंगे। आप लेकर आएंगे, कैसे लेकर आएंगे, एटलस अपने पास रखिएगा, आउटलाइन मैप का सहारा हम आपसे दिलवाएंगे। आपसे कहेंगे कि आउटलाइन मैप पर यहां पर एक नदी दिखाओ, मैं यहां पर दिखाऊंगा, इसी तरह का आउटलाइन मैप आपके पास होगा, आप वहां पर लकीरें खींचेगा। जितनी लकीरें आउटलाइन मैप पर खींचेंगे उतनी ही मजबूत लकीरें आपके दिमाग में बनेंगी। अगर आपके दिमाग में इंडियन ज्योग्राफी नहीं बना तो आप समझ जाना सही से देशभक्त नहीं हो, राष्ट्र प्रेमी नहीं हो, और जिस देश की सेवा आप करने जा रहे हो उसके तो चप्पे चप्पे की जानकारी आपको होनी चाहिए। क्लियर बच्चों? चलिए आगे बढ़ जाते हैं।
अब मैं देखो, मैं आपके सामने, मैं आपके सामने फैक्ट रखने जा रहा हूं, ठीक है, मैं आपके सामने फैक्ट रखने जा रहा हूं, इसको आप जो है कि चीजों को समझिए। एक चीज और मैं क्लियर कर दूं, आपको कोई भी चीज ऐसा नहीं, जिस पॉइंट में मैं रहूंगा उसी पॉइंट से आपको आगे बढ़ना है, उसी पॉइंट से आगे बढ़ना है। ऐसा मत कीजिएगा कि आगे वाला पढ़ने लगे, क्योंकि फैक्ट की तो देखो बच्चों भरमार है, फैक्ट की तो देखो भरमार है, एक दो फैक्ट नहीं है, यहां पर सैकड़ों क्या है फैक्ट्स हैं, देख सकते हो। ये देखो क्या क्या है, देख लो आप क्या क्या है, ये सब कुछ है इसमें, ठीक है। ये देख रहे हो, ये बहुत कुछ है इसमें, फैक्ट ही फैक्ट है। लेकिन इस फैक्ट तक आने से पहले मैंने आपसे क्या कहा कि कोई भी चीज आपको रटना नहीं है, चीजों को क्या करना है, हमें बहुत आसान तरीके से समझना है और समझकर हमें आगे बढ़ना है, ठीक है। चलिए तो हम अपनी जर्नी को स्टार्ट करने जा रहे हैं। प्लीज जिनके पास एटलस हो एटलस खोल लो, जिनके पास नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जिनके पास एटलिस्ट है वह क्या करें, एटलस को खोल लें, ठीक है। चलिए तो हम पहला अपनी, हमें बात करनी है भारत की स्थिति। भारत की स्थिति, टेक्स्ट मत पढ़ना, आगे आगे मत भागना, ठीक है। टेक्स्ट मत जो है कि आ, उसको टेक्स्ट को लेकर जो है कि आगे आगे मत कूदिएगा, आप समझने का प्रयास कीजिए। हमें समझना है पहले भारत की स्थिति। प्रश्न आएगा कि सर हम भारत की स्थिति क्यों समझें, क्यों समझें, हम भारत की स्थिति क्यों समझें? तो इसका उत्तर पहला आपके पास क्या होगा, सर आप कैसी बात पूछते हो, ये हमारे सिलेबस का भाग है। आप कहेंगे कि सर ये हमारे सिलेबस का भाग है, मैं कहूंगा यह उत्तर नहीं है। उत्तर इस वजह से नहीं है क्योंकि आप समझिए, ये देखिए, ये हमारी पृथ्वी, ये हमारी पृथ्वी, इस पृथ्वी पर जो कुछ भी हो रहा है, इस पृथ्वी पर हर जगह की जो ज्योग्राफी है उसके पीछे का साइंस है। जब तक हम देखो, ये हमारा देश, ये रहा देखो छोटा सा हमारा देश, आप देख सकते हो। जब तक हम इस देश की लोकेशन से परिचित नहीं होंगे तब तक हम इसको वर्ल्ड की ज्योग्राफी से कैसे जोड़ेंगे? आखिर एक चीज समझिए, मुझे एक बात बताइए, क्या इंडिया में जो बारिश होगी वह क्या विश्व के बारिश से अलग होगी? क्या इंडिया में जो मिट्टी होगी क्या विश्व की मिट्टी से अलग होगी? भारत में जो भूकंप आएंगे क्या वर्ल्ड के भूकंप से अलग आएंगे? भारत में जो वनस्पतियां होंगी क्या विश्व की वनस्पतियों से अलग होंगी? नहीं ना। सभी चीजें क्या हैं, वर्ल्ड ज्योग्राफी का ही भाग है। और इसी के कारण जब हम अब इसकी स्थिति, सामान्य स्थिति को समझेंगे तब हम क्या करेंगे, इसको वर्ल्ड ज्योग्राफी से जोड़ पाएंगे। क्योंकि यहां का यह जो लोकेशन है इंडिया की, यह लोकेशन सिर्फ इंडिया की नहीं है, इंडिया के सीध में जितने देश होंगे, जैसे आप कहते हो मानसून, तो मानसून आगे मैं बताऊंगा सिर्फ वो इंडिया की विशेषता नहीं है, वो क्या है, वो अन्य क्षेत्रों में मानसूनी क्लाइमेट पाया जाता है। तो जहां जितनी आप इंडियन ज्योग्राफी में चीजें पढ़ेंगे उतनी ही चीजें अन्य चीजों के विषय में आपको पता चल जाएंगे। तो देखिए, हमें सबसे पहले स्थिति समझना है। अब देखिए, स्थिति को आप किस रूप में समझ, स्थिति का मतलब है कि आखिर यह कहां पर है, किस गोलार्ध में है, किस गोलार्ध में। अब गोलार्ध का मतलब हेमिस्फीयर, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं। ये देखो, ये मान लो हमारी पृथ्वी, ठीक है, मैं कई बार पृथ्वी ऐसी बनाऊंगा, आप अच्छी बनाते रहिएगा। अब देखिए यह जीरो डिग्री, इस जीरो डिग्री के नॉर्थ में जो भी देश होगा वह होगा नॉर्थ हेमिस्फीयर, उत्तरी गोलार्ध का देश। इसके दक्षिण में जितने भी देश होंगे साउथ हेमिस्फीयर के देश होंगे। प्रश्न आएगा सर इससे क्या फर्क पड़ेगा? इससे फर्क ये पड़ेगा क्योंकि इस गोलार्ध में हवाएं जो चलती हैं, यही हवाएं हर गोलार्ध की अलग-अलग जगह पर अलग-अलग कंडीशन की हवाएं चलती है। इन्हीं हवाओं के द्वारा वर्षा होती है। जो वर्षा होती है वो वर्षा ही क्या करती है, किसी स्थान के वेजिटेशन को निर्धारित करती है। और जहां पर जिस प्रकार के वेजिटेशन होगी वहां पर उसी प्रकार के एनिमल्स होंगे और उसी प्रकार के क्रॉप्स होंगे। जहां पर जिस प्रकार के क्रॉप्स होंगे वहां पर उसी प्रकार की आर्थिक क्रियाएं होंगी। तो सबके पीछे क्या है, साइंस है, ठीक है। अब देखो हमने नॉर्थ और साउथ का देख लिया, फिर हमें ये आपको पता है कि यह जो हमारी पृथ्वी है इस पर कुछ रेखाएं आपने खींची हुई देखी होंगी। जैसे जीरो डिग्री है, इसके उत्तर में मान लो ये कर्क रेखा है, ये कर्क रेखा, यह है मकर रेखा, मकर रेखा, कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री साउथ। आपको पता है कि जो कर्क रेखा से लेकर मकर रेखा के बीच वाला भाग होता है, यह कौन सा भाग होता है, यह गर्म भाग होता है, यह गर्म क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। तो हम इस गर्म क्षेत्र की विशेषता को अगर क्या करेंगे, इंडिया के साथ इंटरलिंक कर लेंगे। जब हमें स्थिति पता चल जाएगी कि आखिर इंडिया का कितना भाग गर्म क्षेत्र में आता है, कितना भाग ठंडे क्षेत्र में आता है, तो हम क्या करेंगे, जलवायु, वनस्पति, जैव विविधता, वहां पर मिलने वाले जीव सभी को क्या कर सकेंगे, इंटरलिंक कर सकेंगे। वर्ल्ड ज्योग्राफी के साथ इसको इंटरलिंक करने के लिए वर्ल्ड ज्योग्राफी के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनसे इनको इंटरलिंक करने के लिए इसकी स्थिति को हमें समझना जरूरी, ठीक है। चलिए तो अब देखिए मैं इसको मिटा रहा हूं। अब पहला पॉइंट्स हम एक एक पॉइंट्स लेंगे और उसको समझाते हुए आगे बढ़ेंगे। तो देखिए पहला इसका फैक्ट है, भारत उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है। आप देखो पहला पॉइंट यहां पर आइए, ये हमारा वर्ल्ड का मैप, ठीक है, सॉरी ये हमारा पूरी पृथ्वी। इस पृथ्वी पर आपको पता है कि यह कर्क रेखा, कर्क रेखा ने क्या कर दिया, उत्तर और दक्षिण भाग को डिवाइड कर दिया। ठीक इसी तरह से आपको पता है एक रेखा है, ये देखो ये जो रेखाएं होती हैं इनको बोलते हैं अक्षांश रेखा। ये क्या होती है, अक्षांश रेखा। ठीक इसी तरह से आपने देखा होगा कुछ ऐसी रेखाएं आपको खिंची हुई दिखाई देंगे, और यह जो रेखाएं होती हैं इनको बोलते हैं देशांतर रेखा, इनको बोलते हैं देशांतर रेखा। अब जो आप इसी में देखेंगे एक रेखा होती है जीरो डिग्री देशांतर रेखा, जीरो डिग्री देशांतर रेखा, जीरो डिग्री देशांतर रेखा से ध्यान दीजिएगा, जीरो डिग्री देशांतर रेखा, मान लो जीरो डिग्री देशांतर रेखा ये, तो इसके पूरब में जितने भी स्थान होंगे वह किसमें आएंगे, पूर्वी गोलार्ध। तो अभी आपको मैं बताऊंगा कि इंडिया की लोकेशन कहां पर है। इंडिया की लोकेशन यहां पर, यहां इंडिया की लोकेशन यहां पर। तो इससे क्या पता चल गया कि इंडिया कहां पर है, उत्तरी गोलार्ध में और उसके पूर्वी गोलार्ध में। पूर्वी गोलार्ध का निर्धारण किससे कर रहे हैं हम, जीरो डिग्री देशांतर से। और उत्तरी गोलार्ध का जो है कि निर्धारण किससे करना है, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा से। तो क्या पता चला, भारत उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। यहां पर देखो, अब यहां पर जैसे ही हमें यह समझ में आया कि ठीक है उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में, तो इसकी अब साइंस को समझ लो, क्या इसका इंपैक्ट है, इस लाइन के क्या क्या मायने हैं। मैं चाहूं तो इसी तरह से आगे बढ़ सकता हूं, आपको लगेगा हाँ सर ने ठीक बताया, लेकिन अभी ठीक हुआ नहीं है, ठीक अब होगा। जब आपको पता है कि कोई भी स्थान जब उत्तरी गोलार्ध में है, इसका मतलब क्या है, वहां पर गर्मी कब पड़ेगी, वहां पर गर्मी कब पड़ेगी, वहां पर गर्मी तब पड़ेगी जब सूर्य क्या करेगा, सूर्य 21 मार्च के बाद, 21 मार्च के बाद कहां पर, उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, उत्तरायण होगा। अभी आप देखिए कुछ समय पहले तक, कुछ समय पहले तक क्या पड़ती थी, हमारे यहां ठंडी पड़ रही थी, ठंडी पड़ रही थी, लेकिन 21 मार्च के बाद क्या हुआ, गर्मी बढ़ने लगी। और अभी देख लो समय कितनी ज्यादा गर्मी हो गई है। क्यों हो गई है, देखो अभी यह जो इक्वेटर, यह यह जो इक्वेटर है इसी को हम बोलते हैं विषुवत रेखा। तो 21 मार्च और 23 सितंबर, 23 सितंबर यह दो दिन याद रखना। यहां पर क्या होता है, सूर्य की किरणें बिल्कुल लंबवत होती हैं, किस पर, इक्वेटर। मार्च के बाद सूर्य की किरणें, 21 मार्च के बाद सूर्य की किरणें कहां, उत्तरी गोलार्ध में लंबवत होने लगती हैं। लंबवत होने का मतलब है जैसे टॉर्च आप जलाते हो तो जब जो फोकस है वह फोकस कहां, नॉर्थ हेमिस्फीयर में लंबवत पड़ने लगे। अब देखो जहां पर फोकस पड़ेगा वहां पर क्या होगा, प्रकाश ज्यादा होता है टॉर्च का। ठीक इसी तरह से सूर्य की किरणें जब उत्तरी गोलार्ध में लंबवत पड़ेंगी तो क्या होगा, उस जो सूर्य की किरणें हैं उसमें क्या क्या आ रहा है, उसमें प्रकाश आ रहा है, प्रकाश के साथ ऊष्मा आ रहा है, और ये जब प्रकाश और ऊष्मा यही तो क्या करेगा, गर्मी प्रदान करेगा। तो देखो क्या होता है, उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध में क्या होता है, 21 मार्च के बाद गर्मी बढ़ने लगती है। और आपको यहां पर पता है, मान लो यह कर्क रेखा है, कर्क रेखा पर क्या होता है, सूर्य की किरणें लंबवत होती हैं। कब लंबवत होती हैं, क्या 21 जून को होती हैं क्या, प्लीज एक बार क्या 21 जून को होती हैं, या मान लो जून महीने में, डेट अगर रख, याद रखने में दिक्कत हो जून महीने, तो आपको पता है कि सूर्य की किरणें लंबवत होते हुए कहां तक आएंगी, कर्क रेखा तक ही सिर्फ आती हैं। कर्क रेखा से उत्तर की ओर किसी भी पॉइंट पर सूर्य की किरणें कभी भी पूरी तरह से लंबवत नहीं होंगी। पूरी तरह से लंबवत का मतलब है कि मान लो ये रेखा इस पर इस तरह से कभी भी लंबवत नहीं होंगी।
कर्क रेखा और मकर रेखा कितने पर है? साढ़े तेईस डिग्री पर। और आपको पता है कि पृथ्वी भी कितनी झुकी हुई है? साढ़े तेईस डिग्री तक। इसी के कारण कर्क रेखा और मकर रेखा कहां बनाए गए हैं? वह बनाए गए हैं साढ़े तेईस डिग्री उत्तर और दक्षिण। और साढ़े तेईस डिग्री क्यों? क्योंकि सूर्य की किरणें ये कभी भी इसके उत्तर लंबवत नहीं हो पाती, इसके दक्षिण में मकर रेखा के दक्षिण में लंबवत नहीं। यह उत्तरी और दक्षिणी पॉइंट है जहां पर सूर्य की किरणें लंबवत होती। तो ये रहा आपका मकर रेखा। अब ये जो कर्क और मकर रेखा है इसके बीच ही सूर्य की किरणें क्या कर रही हैं? यह देखो, यह कभी क्या करेंगे, मार्च के बाद इधर की ओर जाएंगे, जून में कर्क रेखा पर आएंगे, फिर क्या होंगे, वह जून के बाद लौटने लगेंगे। फिर से जब लौटने लगेंगे तो हमारे यहां क्या होगी, क्योंकि हमारी भी स्थिति कहां पे, मान लो हमारा देश यहां पर है, यहां पर हमारा देश है, तो क्या होगा, जब जून तक तो खूब गर्मी बढ़ती है, जुलाई में भी गर्मी बढ़ती है। कारण क्या है, सूर्य की किरणें लौट जरूर रही हैं, लेकिन लौटते समय भी अचानक कूद कर नहीं आएंगी, अचानक कूद कर नहीं आएंगी, धीरे धीरे क्या होती हैं, रिटर्न होती हैं। जब धीरे धीरे क्या करती हैं, वह रिटर्न होती हैं, तो उसके वजह से क्या होगा, जो टेम्परेचर है वह इंडिया पर लंबवत बना रहता है। और जब क्या होगा, सितंबर माह में सूर्य की किरणें कहां पर आ जाएंगी, फिर से लौटकर यहां पर आ जाएंगे, अर्थात विषुवत रेखा पर आ जाएंगे। तो उसके बाद क्या होता है, हमारे यहां ठंडी पड़ने लगती है। और जब सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत होंगी तो वहां पर हमारे यहां पर क्या हो रहा होगा, सूर्य की किरणें काफी तिरछी होंगी और उसकी वजह से हमारे यहां क्या पड़ रही होगी, ठंड पड़ रही होगी। तो इससे क्या कंफर्म हुआ, इससे यह कंफर्म हुआ कि भारत जो उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में है इसका अपना एक रोल है। और उत्तरी गोलार्ध में होने का मतलब क्या है कि भारत में जो गर्मी है वह कब पड़ेगी, वह जब तभी पड़ेगी जब सूर्य की किरणें कहां पर, उत्तरी गोलार्ध में लंबवत हो। आपको पता है कि गर्मी जब होगी तभी क्या होगा, बाष्पीकरण होगा। गर्मी होगी, जितनी अधिक गर्मी होगी तभी क्या होगा, बाष्पीकरण होगा। और जब गर्मी ज्यादा पड़ती है तो आपने देखा होगा गर्मी के समय के बाद ही हमारे यहां क्या आता है, मानसून आता है। तो गर्मी से क्या होगा, बाष्पीकरण होगा, और बाष्प गर्मी के ही समय क्या होता है, मानसून आता है। और इसी मानसून से क्या होगा, वर्षा होगी। तो मानसून कब आएगा हमारे यहां, तब आएगा जब सूर्य की किरणें क्या होंगी, लंबवत होंगी। यहां तक क्लियर? एक देखो, मैंने सिर्फ अभी आपको यहां तक के पॉइंट को डिस्कस किया। इसी तरह से हर चीज को जब हम एक्सप्लेन करते हुए आगे बढ़ेंगे तो आपके लिए कोई भी फैक्ट फैक्ट नहीं रह जाएगा, वह क्या हो जाएगा, कॉन्सेप्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। बस आपको क्या करना है, लिखते रहना है। जो आप समझ पा रहे हो, मैं जो समझाने का प्रयास कर रहा हूं, लिखते रहना है। नोट्स आपको मिलेगा, पीडीएफ आपको मिलेगा। कहां पर मिलेगा, मेरे टेलीग्राम चैनल पर।
टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, Sunil Verma Unacademy Telegram channel का लिंक है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर आपको पीडीएफ उस, इस क्लास की सभी क्लासेस की मिल जाएंगे, ठीक है। और अगर आप सर्च करना चाहें तो Sunil Verma Unacademy Telegram channel search भी कर सकते हैं। आगे बढ़ो, दक्षिण एशिया में स्थित भारतीय उपमहाद्वीप का यह सबसे बड़ा देश है। आप देखो, यह जो देश हम लोग देख रहे हैं अपना, यह जो हम अपना देश देख रहे हैं, इसमें हमें पता चलेगा कि यह क्या है, भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा देश। आखिर भारतीय उपमहाद्वीप है क्या? तो आप क्या करिए, आप एशिया का मैप खोलिए और एशिया का मैप आप खोलेंगे तो आपको पता चलेगा कि भारत के देश, भारत की जो लोकेशन है उसको देख लीजिए। आपको पता चलेगा कि भारत पाकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ है, नेपाल के साथ जुड़ा हुआ है, बांग्लादेश के साथ जुड़ा हुआ है, भूटान के साथ जुड़ा हुआ है। तो ये सभी क्षेत्रों को मिलाकर क्या बोला जाता है, उप जो है कि महाद्वीप। बड़ा एरिया है। देखो इंडिया का, एक सेकेंड, ये देखो, ये आपका प्रायद्वीपीय क्षेत्र है इंडिया का। इंडिया का ये प्रायद्वीपीय क्षेत्र है जो कि काफी बड़ा है। जब यह पड़ोसी देशों के साथ भी मिल जाता है तो इसका एरिया क्या हो जाए, बड़ा हो जाता है। तो आपको इस एरिया को देखकर लग सकता है कि यह तो महाद्वीप के, चूंकि यह महाद्वीप नहीं, ये एशिया का भाग है, इसी के कारण इसको उपमहाद्वीप के नाम से जाना जाता है। भारतीय उपमहाद्वीप में इतने ये देश हैं। भारत का जो क्षेत्रफल है वह क्या है, बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ। ये जैसे फोन नंबर आप याद करते हो ना, ऐसे ही याद कर लेना। अब जैसे ही आपने यह फैक्ट देखा तो अब आप कहोगे कि सर ये रटना है, ये तो, तो बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ तीन चार बार जैसे मैं बोलूंगा अपने आप आपके दिमाग में याद हो जाए। इससे एक चीज निकालिए, इसको आप एक कॉन्सेप्ट से समझिए। यह जो बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र है, इससे हमें क्या पता चलता है कि भारत क्या है, एक विशाल देश है। ध्यान दीजिएगा, अब मैं इसको इंटरलिंक कर रहा हूं अन्य टॉपिक से। भारत क्या है, एक विशाल देश है। विशाल देश होने का मतलब इसके वजह से क्या होगा, इसकी जो जलवायु है, इसकी जो जलवायु है वह जलवायु क्या होगी, विविध प्रकार की होगी। और आप देख भी सकते हैं, लद्दाख से अपनी जर्नी को स्टार्ट कीजिए। लद्दाख में देखिए एकदम ठंड पड़ती है। दक्षिण की ओर आइए आपको मरुस्थल मिल जाएगा, बहुत कड़ाके की गर्मी मिल जाएगी। आप फिर से आप क्या आइए, मध्य वाले क्षेत्र में आइए तो आपको मध्यम तापमान मिलेगा। दक्षिण की ओर जाइए आपको सागरी प्रभाव मिलेगा और वहां पर आपको पश्चिमी घाट पर्वतीय क्षेत्र भी मिलेगा, वहीं पर साइलेंट वैली भी मिलेगा। सबका क्लाइमेट क्या है, अलग है। तो हमारे यहाँ की ये जो क्षेत्रफल है चूंकि विशाल है, इसी के कारण जलवायु हमारे यहाँ विविध मिलेगी।
चूंकि क्षेत्र बड़ा है तो हर क्षेत्र में क्या होगा, कुछ ना कुछ आर्थिक क्रियाएं होती हैं। तो आर्थिक क्रियाओं में भी क्या होगा, आपको विविधता देखने को मिलेगी। जैसे लद्दाख वाले क्षेत्रों के लोगों के लिए, लद्दाख में लोग क्या करेंगे, लद्दाख में मटर का उत्पादन करेंगे। लद्दाख में कुछ सीमित मौसम में ही क्या करते हैं, सीमित मौसम में ही वह कुछ आर्थिक क्रियाकलाप कर लेते हैं, जिससे पांच से छह महीने जब बर्फ पड़े तो अपने आप को घरों में कैद करके अपने जीवन को यापन कर सकें। तो वहां का जीवन स्तर क्या है, अलग है। राजस्थान में आएंगे वहां पर अलग है। मैदानी क्षेत्र में आएंगे तो वहां पर आर्थिक क्रियाएं लगभग वर्ष भर होंगे, वहां पर वर्ष भर होंगे। दक्षिण की ओर जाएंगे तो आपको आर्थिक क्रियाएं वर्ष भर जरूर दिखाई देंगे, लेकिन जब हमारे यहां पर क्या होता है, चक्रवात का समय होता है, तो वहां पर आर्थिक क्रियाएं क्या हो जाती हैं, सीमित हो जाती हैं। इससे क्या पता चला कि हमारी जलवायु विविध है, आर्थिक क्रियाएं भी क्या होंगी, इस विशालता के कारण अलग-अलग होती है। क्योंकि जब यह क्षेत्र विशाल है तो स्वाभाविक है यहां पर संसाधन भी क्या होंगे, विशाल होंगे। संसाधन कौन से विशाल होंगे, प्राकृतिक संसाधन भी विशाल है और मानव निर्मित संसाधन भी विशाल है। प्राकृतिक संसाधनों में वनस्पतियों से लेकर जितने खनिज संसाधन मिलते हैं, आगे चलकर आपको पता चलेगा कि भारत खनिज संसाधनों के पॉइंट ऑफ व्यू से एक रिच देश है। यहां पर वनस्पति, यहां पर जीवों की विविधता क्या है, आपको काफी रिच दिखाई देगी, काफी अधिक दिखाई देगी। इसी के साथ संसाधन में आप देखिए हम क्या हैं, विश्व की दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश भी हैं। ये देश के इतने लोगों को भोजन कौन प्रदान कर रहा है, यह हमारा इंडियन ज्योग्राफी, भारत का भूगोल ही प्रदान कर रहा है। अर्थात भारत के बहुत बड़े एरिया पर हम क्या कर रहे हैं, कृषि कार्य करके अपने जो जनसंख्या है उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, फसल उत्पादित कर रहे हैं। ये किसके वजह से संभव हो पा रहा है, यह संभव हो पा रहा है इसकी ज्योग्राफी की वजह। ठीक इसी चीज को आप अन्य तरीकों से क्या करिए, जोड़ लीजिएगा तो ये बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर का जो एरिया है ये फैक्ट नहीं रह जाएगा, कॉन्सेप्ट हो जाएगा। यह जो इत, इतना एरिया है वो कितना है, पूरे विश्व के क्षेत्रफल का मात्र 2.4% है, 2.4%। इससे हमें क्या पता चलता है, इस फैक्ट को कैसे अब हम याद रखें। आप देखिए पूरे विश्व के क्षेत्रफल का इतना ही एरिया है, लेकिन जनसंख्या कितना है, पूरे विश्व का जनसंख्या कितना है, एक बार कंफर्म कीजिए, पूरे विश्व का जनसंख्या कितना है। आलोक गुप्ता जी कह रहे हैं सर थोड़ा धीरे धीरे पढ़ाइए। धीरे ही पढ़ा रहा हूं बच्चों, अगर ज्यादा धीरे पढ़ाएंगे ना तो फिर बहुत क्लास लंबी हो जाएगी। ठीक है, फिर भी ठीक है, बताइए, पूरे विश्व की जनसंख्या का कितना प्रतिशत हमारे पास है? सत्रह प्रतिशत, सत्रह प्रतिशत, सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत। चलिए, तो कुल मिलाकर आपका हमने फैक्ट लिया, पूरे विश्व की जनसंख्या का कितना आप बता रहे हैं, सत्रह प्रतिशत, उसी को मान लेते हैं, डेटा भी सब कुछ आपके सामने आएगा। अब इससे क्या कंक्लूजन, निष्कर्ष आप निकालते हैं कि हमारे यहां का जो एरिया है उस छोटे एरिया पर निर्भर लोगों की संख्या क्या है, ज्यादा है। तो यहां से एक निष्कर्ष हम क्या निकाल सकते हैं कि भारत पर, भारत पर क्या है, जनसंख्या का दबाव है, जनसंख्या का दबाव है। इसका मतलब क्या हुआ, हम अति जनसंख्या वाले देश हैं। हम क्या हैं, अति जनसंख्या वाले देश हैं। क्लियर? हम अति, हमारे यहां के संसाधनों पर लोगों का क्या है, दबाव है। तो यह वाला पॉइंट भी आपको याद रह जाएगा। हम क्या है, विश्व के एक छोटे से एरिया को कवर करते हैं, लेकिन हमारे यहां पर जो जनसंख्या है वह सत्रह प्रतिशत से अधिक है। इससे हमें यह पता चलता है। और जनसंख्या कौन सी, 2011 की जनगणना के अनुसार, 2021 की जनगणना आएगी तो देखिएगा जनसंख्या काफी बढ़ी हुई मिलाएगी। क्लियर हो गया? आप देखिए यहां पर इन चीजों को मैं मिटा रहा हूं। अगला पॉइंट, एक एक पॉइंट को ऐसे ही हमें समझना है। भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश है, जबकि जनसंख्या के दृष्टि से भारत क्या है, दूसरा सबसे बड़ा देश है। इससे क्या पता चला, इससे भी वही फैक्ट हम लोगों ने समझा जो अभी, कि हमारे यहां पर एरिया कम है और उस पर निर्भर लोगों की संख्या क्या है, ज्यादा। अब यहां से एक नया एंगल देखिए, हमने कहा कि ठीक है, हमारे पास क्षेत्रफल का, क्षेत्रफल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हम सातवें सबसे बड़े देश हैं और जनसंख्या के पॉइंट ऑफ व्यू से दूसरे सबसे बड़े देश हैं। इसका मतलब यह है कि हमारे यहां जो जनसंख्या है, जनसंख्या है, उस जनसंख्या को हम क्या कर रहे हैं, खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करा पा रहे हैं, उस जनसंख्या को हम खाद्य सुरक्षा दे पा रहे हैं। हम लोगों ने मेडिकल फैसिलिटी, एजुकेशन पर कुछ अच्छा कार्य किया है, जिसके वजह से क्या कर रहे हैं, हम अच्छा कर पा रहे हैं। हमने पहले की तुलना में अपनी मृत्यु दर को घटाया है, तभी तो जन्म दर क्या है, ज्यादा है, नहीं तो मृत्यु भी क्या होती, ज्यादा होती तो जनसंख्या इतनी नहीं होती। अब यहां पर क्या होगा, इसको जोड़िए कि हमारे यहां जो मिट्टी है, हमारे यहां जो मिट्टी है, इस मिट्टी का हम क्या कर रहे हैं, बहुत ज्यादा दोहन कर रहे हैं। यहां की मिट्टी का हम क्या कर रहे हैं, बहुत ज्यादा दोहन कर रहे हैं, कृषि कार्य कर रहे हैं, अनाज उत्पादित कर रहे हैं। इससे क्या हो रहा है, इस मिट्टी की जो उत्पादकता है क्या हो रही है, कम हो रही है। उत्पादकता को अगर हमने नहीं बढ़ाया तो हम जो दूसरी सर्वाधिक जनसंख्या है, कई रिपोर्ट्स ये बताती हैं, कई रिपोर्ट्स ये बताती हैं आने वाले कुछ ही वर्षों में, हो सकता है पांच से छह वर्षों में ही हम चीन को क्या कर दें, पीछे छोड़ दें। जब चीन को पीछे छोड़ देंगे तो इसका मतलब क्या है कि हमारी खाद्य सुरक्षा की चुनौतियां और बढ़ जाएंगी। मिट्टी की उत्पादकता पहले से कम हो रही है, अब हमें क्या करना है, इस कम होती मिट्टी की उत्पादकता को हमें या तो बनाए रखना है या फिर इसको बढ़ाना है। और इसको बढ़ाने के लिए आगे मैं बताऊंगा क्या-क्या करना है जब हम सॉइल वाले चैप्टर पढ़ेंगे। इस तरह से जब चीजों को आप इंटरलिंक करोगे तब आप इंडियन ज्योग्राफी में जब क्वेश्चन का आंसर लिखोगे तो आंसर में नंबर नहीं मिलेंगे, नंबर लुटाए जाएंगे। नंबर आपको ये नहीं सोचना होगा कितने मिलेंगे, फिर आप ये सोचोगे कि मैक्सिमम कितने मिलेंगे। आगे बढ़िए, अगला तो देखो भारत का जो अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार है इसको भी देख लीजिए, यह एक इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के रूप में आपके पास है। देखिए अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार का अक्षांशीय विस्तार 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री 6 मिनट कहां तक, उत्तरी अक्षांश तक। देखो इसका मतलब क्या है, यहां से चालू करो, यह सबसे दक्षिण 8 डिग्री 4 मिनट से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट, ठीक है। ये आपका, यह देखो इस तरह से जो रेखाएं होती हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, अक्षांशीय रेखाएं बोलते हैं, ठीक है। दूसरा यहां पर देशांतरीय विस्तार, देशांतरीय अड़सठ डिग्री 7 मिनट से सत्तानवे डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर। देखो शब्द क्या आया, पूर्वी देशांतर। पूर्वी देशांतर क्यों? क्योंकि हम पूर्वी गोलार्ध में पहले ही हम इस चीज को क्लियर कर चुके हैं। यहां पर आओ तो यहां पर देखो अड़सठ डिग्री से लेकर यहां पर संतानवे डिग्री, यह वाला जो यह क्या है, आपकी देशांतर रेखाएं हैं। तो भारत का विस्तार आपको इस रूप में देखने को मिलेगा। अब मुझे एक चीज बताओ, मुझे एक चीज बताओ, यहां पर देखो हमने कहा 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट तक, यह हमारा क्या हुआ, अक्षांशीय विस्तार। दूसरा हम देशांतरीय विस्तार दिखाए, देशांतरीय विस्तार हमने कहा अड़सठ डिग्री 7 मिनट से लेकर कहां पर संतानवे डिग्री 25 मिनट तक है। अब इन दोनों में डिफरेंस कितना है, इन दोनों में डिफरेंस कितना है, मुझे एक बार बताइए डिफरेंस कितना है। अक्षांशीय विस्तार कितने डिग्री का है, देशांतरीय विस्तार कितने डिग्री का, लगभग 30 डिग्री का है क्या, लगभग 30 डिग्री का है क्या? अब भारत के अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार लगभग 30 डिग्री का है क्या? देखो थोड़ा सा इन दोनों के बीच का अंतर देखो, लगभग 30 डिग्री, लगभग 30 डिग्री है क्या? प्लीज कंफर्म कीजिए, लगभग है।
प्लीज बताइए है क्या? इसको देखिए तो इससे क्या पता चलता है, भारत, भारत को जो स्थिति है वो अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, लगभग बराबर है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारत की अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार का जो अंतर है लगभग बराबर है, तो कहिएगा बिल्कुल सत्य बात है। लेकिन एक चीज और स्पष्टीकरण यहां पर देना है, वह यह है कि देखो यहां पर अगर आप देखोगे यह जो स्थान, तो यहां पर आपको क्या मिलेगा, देशांतीय विस्तार ज्यादा मिलेगा, लेकिन यहां पर यह नहीं है। तो यह नहीं कोई कह सकता कि नहीं साहब यह क्या है, पूरा चौकोर देश हमारा नहीं है। इसका अक्षांशीय और देशांतीय विस्तार क्या है, आप देशांतीय विस्तार यहां पर आपको ज्यादा मिलेगा और अक्षांशीय विस्तार आपको यहां पर ज्यादा मिलेगा। क्लियर हुआ? यहां से यहां तक की देखो ये जो दूरी है यह आपको अलग मिलेगी और यह अलग मिलेगी। प्रश्न आएगा अंतर क्यों है, प्रश्न आएगा कि आखिर यह अंतर क्यों है। तो आपको पता है कि यह हमारी पृथ्वी से, इस पर देखो ये रहा जीरो डिग्री, ये रहा आपका जीरो डिग्री। इस जीरो डिग्री से आप क्या करो, आपको पता है इसके पैरेलल ऐसी रेखाएं खींची गई। तो देखो जो अक्षांश रेखाएं होती हैं वह पैरेलल होती हैं, वह कहीं पर जाकर मिलती नहीं है। लेकिन आपको पता है इस तरह से जो देशांतर रेखाएं होती हैं वह क्या होती हैं, जैसे जैसे आप ध्रुवों की ओर जाते हो वह क्या होती है, चिपकी हुई होती है, होती है कि नहीं। अर्थात इक्वेटर पर तो दूरी क्या होगी, यहां पर देखो दूरी ज्यादा है, लेकिन यहां पर आओ तो ये पॉइंट के रूप में कन्वर्ट हो जाती है। और जब यह पॉइंट के रूप में क्या होती है, कन्वर्ट हो जाती हैं, इसी के कारण क्या होता है, जो हमारा ये देख सकते हो यहां पर जो देशांतरी है, यहां पर देख सकते हो यह जो देशांतरी विस्तार का जो दूरी है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। देखो उत्तर से दक्षिण वास्तविक जो दूरी है वो अलग है और पूरब से पश्चिम, अब देखो यहां पर यह जो अक्षांश, ये सॉरी यह जो आपके देशांतर है, ये चूंकि देशांतर क्या होते हैं, हम इक्वेटर पर देखें, ये रहा आपका इक्वेटर, यहां पर दूरी ज्यादा, और जैसे जैसे यह देशांतर क्या होंगे, यह उत्तर की ओर अर्थात उत्तरी गोलार्ध की ओर जाएंगे, एक दूसरे के पास आने लगते हैं, उसके वजह से डिफरेंस आता है। चलिए आगे बढ़िए, एक सेकंड बच्चों, यहां पर आप लोगों ने देख लिया, आगे बढ़िए। भारत की मुख्य भूमि उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में क्या है, कन्याकुमारी तक फैली हुई है, और भारत तीन ओर से क्या है, समुद्र से घिरा है। इसको भी देख लो, ये देखो यहां पर कन जो है कि कहां से, कश्मीर से लेकर, और ये जो कश्मीर वाला एरिया है अब किसमें आएगा, लद्दाख में आएगा कि नहीं, अब लद्दाख में आएगा कि नहीं, प्लीज कंफर्म कीजिए।
गुड, वेरी गुड, ठीक है। तो यहां से यहां तक लेकर इसका विस्तार है। अगर आपसे ध्यान दीजिएगा, अगर कोई आपसे प्रश्न पूछ ले और प्रश्न UPSC में इस प्रकार के पूछें कि आपको भारत के सबसे उत्तरी भाग से सबसे दक्षिणी भाग कन्याकुमारी तक जाना है, तो आप कितने राज्यों से होकर गुजरेंगे, मिनिमम कितने राज्यों से होकर गुजरेंगे? अब आंसर दे देंगे क्या आप? पहले ही राज्य मैंने इसीलिए आपको दिखा दिया था, आप दे लेंगे क्या आंसर? प्लीज कंफर्म कीजिए, आंसर देंगे कि नहीं? प्लीज आंसर देंगे कि नहीं? अगर यहां से लेकर आपसे यह पूछ लिया जाए कि आपको क्या करना है, भारत के सबसे उत्तरी बिंदु से भारत के सबसे दक्षिणी बिंदु पर आपको जाना है, तो आप कितने मिनिमम राज्यों से होकर जाएंगे? तो आप यहां पर क्या करेंगे, और राज्य का मतलब यहां पर राज्य और संघ शासित क्षेत्र दोनों आ जाएंगे। तो यहां से जब जर्नी स्टार्ट करेंगे तो अब यहां पर राज्यों को देख लेंगे ना। इसी तरह से क्या करना है, इस मैप को बार बार देखना है, तब आप क्या करेंगे, UPSC CSE के प्रश्नों को सॉल्व कर पाएंगे। क्लियर? अब देखिए, भारत का जो सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु है, सुदूरस्थ का मतलब होता है एकदम सुदूर, सबसे दूर जो दक्षिणी बिंदु है वह कहां पर है? इंदिरा पॉइंट। और इंदिरा पॉइंट कहां पर आता है? अंडमान निकोबार में। अब देखो एक सेकंड, ये देखो यहां पर आओ, अंडमान निकोबार, और यह जो अंडमान निकोबार का सबसे दक्षिणी बिंदु है, भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु। तो अब देखो यहां जो, यहां जो दक्षिणी बिंदु है, इससे क्या करो, एक रेखा खींच दो। तो यह जो अगर आप स्थल के मुख्य भाग से सीधी रेखा खींचो तो उससे भी दक्षिण में क्या है आपका इंदिरा पॉइंट। क्लियर? यही यहां पर लिखा हुआ है। इंदिरा पॉइंट कहां पर है? अंडमान निकोबार, ठीक है। और इसकी अगर जो है कि स्थिति आपको पूछ लिया जाए कि ये कितने अक्षांश पर है, तो यह देख बताइएगा 6 डिग्री और 45 मिनट पर है, 6 डिग्री 45 मिनट, या फिर आपको 6.4 डिग्री अक्षांश भी आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये देखा, हमने कहा कि जो मुख्य भूमि है, अब देखिए प्रश्न कैसे बनेगा कि जो भारत की मुख्य भूमि है, मुख्य भूमि और भारत की मुख्य भूमि का जो दक्षिणी बिंदु है वह कौन सा है? कन्याकुमारी, वह है आपका कन्याकुमारी। और जो आपका हमारे देश का सबसे दक्षिणी बिंदु है वह कौन सा है? इंदिरा पॉइंट, जो कहां पर 6.4। इसका कन्याकुमारी का क्या करेंगे 8.4 और यहां पर 6.4, तो लगभग कितने अक्षांश का अंतर है? लगभग कितने अक्षांश का अंतर है? प्लीज बताइए।
वेरी गुड, वेरी गुड। इसी तरह से चीजों को बच्चों जब इंटरलिंक करेंगे ना, तभी क्या होगा, हम बहुत अच्छा इस कोर्स का लाभ उठा पाएंगे। क्लियर है? तो देखिए हमने कहा भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कन्याकुमारी और उसके भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कन्याकुमारी और द्वीप का जो दक्षिणतम बिंदु है उसके बीच में अक्षांश का अंतर जो है वो लगभग दो डिग्री अक्षांश का है। ठीक है, उत्तरी बिंदु का नाम क्या है? इंदिरा कोल है, जिसकी लोकेशन हमने बताई। वहीं पर जो सबसे पश्चिमी बिंदु है, जो पश्चिमी बिंदु है वह किसमें आता है? गुजरात में, गुहार मोती। और जो सबसे पूर्वी बिंदु है वह किसमें आता है? अरुणाचल प्रदेश। अब देखो यहां पर देखिए, अब देखो सबसे पश्चिम में, आप इंडिया के सबसे पश्चिम में कौन सा राज्य आपको दिख रहा होगा? सबसे पश्चिम में कौन सा राज्य दिख रहा है? गुजरात दिख रहा है। तो गुजरात जब दिख रहा है तो उसी का कोई ना कोई भाग होगा, और गुजरात का कौन सा भाग होगा? गुहार मोती यहां पर। और यहां पर कौन सा होगा? किबिथू, किबिथू। ठीक है, तो आपके पास एटलस है तो आप उसमें इसी तरह से रेखा खींच लो और उसके पूर्वी और पश्चिमी और उत्तरी और दक्षिणी बिंदु को मिला लो, और साथ ही साथ यहां पर एक रेखा खींच लेना और यहां पर एक ऐसे रेखा खींचना और अंतर दिखा देना दो डिग्री अक्षांश का, दो डिग्री अक्षांश का। क्लियर? आगे बढ़िए। भारत की जो स्थलीय सीमा की जो लंबाई है वह है 15,200 किलोमीटर तथा मुख्य भूमि की तटीय सीमा की जो लंबाई है वह है 6,100 किलोमीटर और द्वीपों सहित देश की कुल तटीय सीमा की जो लंबाई है वह है 7,516.6 किलोमीटर। आप देखिए इसका क्या मतलब है। अब देखिए यहां से हमारे जो है कि पड़ोसी देश स्टार्ट हो रहे हैं। यहां पर देख लीजिए पाकिस्तान है, यहां पर अफगानिस्तान है, यहां पर जो है कि इस समय चाइना है, लेकिन कभी बहुत अच्छा पड़ोसी तिब्बत हुआ करता था। लेकिन बस यही है कि चूंकि हम लोग भी 1947 में आज़ाद हुए थे, हम लोगों की जो विदेश नीति थी, हमारे जो रिसोर्सेज थे वो काफ़ी कमज़ोर थे और हम लोग बहुत अच्छा डिसीजन नहीं ले पाए। इस वजह से ये जो तिब्बत है वो चाइना का भाग हो गया। अदरवाइज जो तिब्बत था उससे हमारे ऐतिहासिक संबंध बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छे थे। बौद्ध धर्म के प्रभाव के कारण दोनों देशों के जो रिश्ते थे काफी अच्छे थे। लेकिन आपको पता है कि 1949 के बाद जो चाइना इमर्ज होता है, जो बढ़ता है, उसने क्या किया, इस पर कब्जा कर लिया। तो खैर ये वाला जो चित्र है वो चाइना का है। यहां पर आपको म्यांमार के साथ हमारी बाउंड्री दिखाई देगी। यहां पर पहले क्या हुआ करता था, ये जो देश देख रहे हैं बांग्लादेश, यहां पर क्या था, पूर्वी पाकिस्तान था। लेकिन यह जो पाकिस्तान, पश्चिमी पाकिस्तान था, इसने क्या किया था, इस वाले भाग के साथ इतना अत्याचार किया था कि यहां के लोगों ने क्या किया, हथियार उठा लिया। और जब यहां के लोगों ने हथियार उठा लिया, यहां के लोगों पर जो है कि अत्याचार हो रहा था, तो उस समय जो हमारी प्रधानमंत्री थी माननीय इंदिरा गांधी जी, उन्होंने बहुत बोल्ड डिसीजन लेते हुए पूरे वैश्विक समुदाय को एक संदेश दे दिया कि भारत क्या हो चुका है, बदल चुका है, और एक नए देश का निर्माण उन्होंने यहां पर करवा दिया। तो यहां पर हमारी जो बाउंड्री है वो किससे लगेगी? बांग्लादेश से लगेगी। एक और देश है, वह देश कौन सा है? भूटान। इसकी रक्षा हम खुद करते हैं। भूटान और भारत का जो हमने क्या कर रखा है, समझौता कर रखा है कि भूटान पर अगर कोई दिक्कत आएगी तो हम क्या होंगे, सामने आएंगे। इसीलिए जब चाइना क्या करता है, इसके यह जो सिक्किम वाला एरिया है और यहां पर जब क्या करता है वो अतिक्रमण करने का प्रयास करता है, भारत अपनी सीमा क्या, सेना क्या करते है, सीमा पर भेज देता है। ठीक इसी तरह से एक और हमारा पड़ोसी देश है नेपाल। नेपाल, नेपाल के साथ हमारे संबंध आप देखते हैं वह उतार चढ़ाव के दौर से गुजर रहे हैं। पहले हमारे इसके साथ संबंध बहुत अच्छे हुआ करते थे, हम लोगों ने बहुत अच्छी अच्छी ट्रीटी की हुई है, लेकिन चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़ने के कारण अब यह क्या हो रहा है, चाइना की ओर थोड़ा सा मूव कर रहा है, और इसके वजह से जो हमारी ये बाउंड्री है वो क्या हो जाती है, काफी महत्वपूर्ण हो जाती है। अभी तक हमसे, हमें जो चुनौतियां थी वह पाकिस्तान से थी, लेकिन अफगानिस्तान में जब तालिबान आ गया है, अफगानिस्तान में जब से तालिबान आया है हमारे लिए चुनौतियां वहां पर भी बढ़ गई हैं। क्योंकि चाइना ने क्या किया है आपको पता है, यहां पर पीओके वाला एरिया, इस पीओके वाले एरिया के इसी पर क्या किया है, उसने सड़क का निर्माण कर लिया है और सड़क के निर्माण के माध्यम से वह कनेक्ट हो चुका है अफगानिस्तान और जो है कि पाकिस्तान से। तो हमारे लिए अब यहां पर भी चुनौतियां बढ़ गई हैं। छोटी सी बाउंड्री है लेकिन बाउंड्री तो है ना। उसके अलावा आपको पता है यह जो क्षेत्र है यहां पर लंबे समय से लगभग दो साल से इंडिया और चाइना के बीच में क्या है, डिस्प्यूट बना हुआ है, और इस डिस्प्यूट के कारण यह जो हमारा सीमा क्षेत्र है और क्या हो जाता है, हमारे लिए चिंताजनक हो जाता है। यहां पर ये जो नेपाल वाला क्षेत्र है उत्तराखंड का, यह जो पास वाला क्षेत्र है, इसके बहुत से हमारे इंडिया के बहुत से एरिया पर नेपाल कह रहा है कि हमारा है। जैसे काला पानी का विवाद आपने सुना होगा, लिपुलेख के पास वाला क्षेत्र आपने सुना होगा। नेपाल को दरअसल प्रमोट किया जा रहा है चाइना के द्वारा, इसलिए जो हमारी स्थलीय सीमा की लंबाई है वह हमारे लिए सिर्फ डेटा नहीं है, वह हमारे लिए कुछ किलोमीटर का क्षेत्र नहीं है, वह हमारी सॉवरेंटी, वह हमारी संप्रभुता का क्या है, भाग है। और इसी संप्रभुता की रक्षा करना है। कब करेंगे? जब हम अपनी सीमाओं को अच्छे से जान लें। क्लियर है? क्लियर है?
तो देखो आप जिस तरह से मैं, अब देखो अगर मैं चाहता तो इन सब चीजों को नहीं बताता, लेकिन इससे क्या होता है, आपको ये जो देश हैं इनके साथ जो संबंध है या जो स्थलीय सीमा का जो महत्व है वो समझ में नहीं आता। एक और एंगल देखो, यहां पर आपको पता है म्यांमार है। म्यांमार में क्या हुआ, इसी साल तख्ता पलट हुआ। तख्ता पलट होने के बाद वहां पर जो आर्मी सेना ने, जो सेना ने नियंत्रण लिया, अब वहां से क्या हो रहा है, रिफ्यूजी शरणार्थी इंडिया की ओर आ रहा है। तो जितना भी ये जो क्षेत्र है ना, यहां पर इस समय एक नई चुनौती बनी हुई है। कौन सी? शरणार्थी प्रवेश की। और इस चुनौती पहली बार नहीं है, पहले ही म्यांमार से बहुत से रोहिंग्या समुदाय के लोग हमारे नॉर्थ ईस्ट में और वेस्ट बंगाल वाले क्षेत्र में आ चुके हैं। वहां से भाग कर आए, भारत ने कई लाख लोगों को मदद दी। यहां के बहुत बड़े एरिया पर वह लोग पहले से रह रहे हैं। तो यहां पर आपको क्या होता है, शरणार्थी समस्या के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक देश की स्थिरता के पॉइंट ऑफ व्यू से भी यह जो हमारे लिए बाउंड्री है क्या हो जाती है, महत्वपूर्ण हो जाती है। बांग्लादेश, इस समय बांग्लादेश के साथ जो हमारे संबंध है वो अच्छे हैं, लेकिन कई बार क्या होता है, चाइना के इन्फ्लुएंस में आकर यह भी क्या करता है, हमसे बार्गेनिंग करने लगता है। तो ये देखा हमने स्थलीय सीमा। फिर आप यहां पर आ जाओ, यहां पर आप देखो श्रीलंका, श्रीलंका की जो स्थिति है आप देख ही रहे हो, वहां पर क्या हो चुका है, किस तरह की कंडीशन वहां पर क्रिएट हो चुकी है। और उस कंडीशन की वजह से, उस कंडीशन की वजह से हमारी जो सीमाएं हैं इनको और प्रोटेक्ट करने की बात की जा रही है। तो देखो यहीं पर यह लिखा हुआ है कि भारत की जो स्थलीय सीमा की लंबाई है इतनी है, किस देश के साथ कितनी है फैक्ट आएगा, लेकिन थोड़ा सा जैसे कि मैंने कहा बच्चों, हमें क्या करना है, क्लास का जो लेवल है वह इतना एडवांस लेकर चलना है जि, जिससे क्या हो, क्वेश्चंस आए सामने तो हमें ऑप्शन सर्च ना करना पड़े, हम तो वह आंसर देखें जो हमारे दिमाग में पहले से ही छप चुका है। क्लियर है? कोई पूछ रहे हैं ये क्या आईआर की क्लास चल रही है क्या? अरे बच्चों आईआर हो, आईआर मतलब इंटरनेशनल रिलेशन। इंटरनेशनल रिलेशन तब ना जब अपना रिलेशन आप जान लो, तो देशों का संबंध हम देख रहे हैं, इंडियन ज्योग्राफी चल रही है, लेकिन बस यही होता है कि आपने कभी इस एंगल से सोचा ही नहीं तो आपको लग रहा है आईआर है, इंडियन ज्योग्राफी बच्चों। आइए, तो यह जो हमारी बाउंड्री है इसका इंपॉर्टेंस हम लोगों ने समझा। अब देखिए तटीय सीमा की जो लंबाई है वो लगभग 6100 किलोमीटर है। तटीय सीमा का मतलब है, एक सेकेंड, ये देखिए अब यहां पर देख सकते हैं ये जो हमारा तटीय बाउंड्री वाला एरिया, ये जो बाउंड्री वाला एरिया हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। क्यों महत्वपूर्ण हो जाता है? ये जो सागर वाले क्षेत्र हैं यहां पर क्या है, हमें हमेशा ये देखना होता है कि किसी भी जलयान के माध्यम से, किसी बोट के माध्यम से कोई अंदर प्रवेश ना कर जाए, तो हम इस बाउंड्री को भी प्रोटेक्ट करते हैं। 2008 मुंबई हमला, आपने देखा होगा उसके बाद से ये जो सागरी क्षेत्र है, चाहे अरब सागर, खासकर अरब सागर वाला जो क्षेत्र है, वह क्या हो गया, हमारे लिए महत्वपूर्ण हो गया। जब हम लोगों ने क्या करवाया था, बांग्लादेश को आजाद करवाया था, तो आपको पता है कि अमेरिका ने अपनी नेवी को क्या कर दिया था, भेज दिया था। वह बे ऑफ बंगाल में पहुंचने वाली थी। उधर रूस ने कहा इंडिया से हम दोस्त क्या हैं, दोस्त दोस्त हैं। तो रूस ने उस समय कहा कि हम अपनी नेवी भेजते हैं। और जब नेवी की बात आई तब हमको समझ में आया अरे कि हमारा ये जो बाउंड्री वाला एरिया है कितना इंपॉर्टेंट है। अभी आपके लिए सिर्फ ये एरिया है, लेकिन जब आप जो अधिकारी बनने जा रहे हैं तब आपको चप्पे चप्पे की क्या रखना होगा, नजर रखना होगा। तो यह जो हमारी एरिया इसका है, यही पर लिखा हुआ है कि तटीय सीमा की लंबाई इतनी, अगर द्वीपों सहित कुल तटीय सीमा हम देखें तो इतनी हो जाती है। अब देखो द्वीप वाला जो क्षेत्र है वो देखो, यहां पर ये देखो द्वीप वाला क्षेत्र है, यहां पर आपका द्वीप वाला क्षेत्र है, यहां पर देखोगे तो मालदीव दिखाई देगा। और आपको पता है कि इसके दक्षिण में श्रीलंका में ही चाइना की उपस्थिति है, यहां पर बांग्लादेश में चाइना की उपस्थिति है, मिजोरम में चाइना की उपस्थिति है, ध्यान दीजिएगा, यहां पर पाकिस्तान में चाइना की उपस्थिति है, इधर ईरान में चाइना की उपस्थिति है। पूरे तरफ से इंडिया को क्या कर लिया गया है, घेर लिया गया है। किसके द्वारा, चाइना के द्वारा। ऐसी कंडीशन में हमारे लिए यह जो द्वीपीय क्षेत्र है इनकी सीमाओं को सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी भी हमारे ऊपर आ जाती है। तो हम जब इंडियन ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं तो हमें क्या करना होगा, इन सीमाओं को ध्यान से देखना होगा ताकि इसकी इंफॉर्मेशन को हम कहां यूज कर सकें, हम आईआर में भी यूज कर सकें, इंटरनल सिक्योरिटी में भी यूज कर सकें, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर लिखा हुआ देखो, गुजरात की जो तटीय सीमा है वह सबसे लंबी है, गुजरात की तटीय सीमा। अब देखो यहां पर आप देखो गुजरात की तटीय सीमा को देखो तो ये क्या है, क्रीक के रूप में है, आगे पीछे कटी हुई, इसी के कारण आपको छोटा सा एरिया दिखेगा लेकिन इसकी लंबाई क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती। तो देखो गुजरात की तटीय सीमा सबसे लंबी है। दूसरी सबसे तटीय सीमा जो लंबी है वह आंध्र प्रदेश की है। अब देखो ये रहा आपका आंध्र प्रदेश, तो देखो यह कितना बड़ा एरिया दिख रहा होगा और गुजरात का इतना, लेकिन क्या है, गुज-, देखो यह गुजरात का ऐसे ऐसे ये घुमावदार है, इसके वजह से क्या है ये लंबी हो जाती है, ठीक है। तमिलनाडु, महाराष्ट्र है ना, क्रम से क्या आते हैं, ये तीसरे और चौथे स्थान पर आते हैं। इनके भी आपको किलोमीटर के फैक्ट्स आपको यहां पर मिल जाएंगे, चिंता मत कीजिएगा। अभी चीजों को हम समझ रहे हैं, ओवरव्यू कर रहे हैं, डायरेक्ट मैं हर जगह डेटा किलोमीटर की बमबारी आपके पास ऊपर कर दूंगा तो आपको क्लास क्या होगा, नीरस लगेगा। मेरे क्लास में बच्चों सिर्फ धैर्य रखिए, मैं आपका एक भी मिनट बर्बाद नहीं करता हूं। इससे पहले भी जो स्टूडेंट मेरे क्लास में जुड़े रहे होंगे उनका ये अनुभव होगा, मैं सिर्फ टॉपिक पर बात करूंगा, लेकिन हाँ टॉपिक पर बात इतना करूंगा जिससे आपकी टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत बेहतर हो जाए। आगे बढ़ें, चलिए आगे बढ़िए, आगे बढ़िए। यहां पर हमने देख लिया। अब इसके देखिए, <clears throat> भारत का जो सीमा सीमांतगढ़ क्षेत्र है वह बारह समुद्री मील है। इसका मतलब क्या है कि देखिए यहां पर देखिए एक जगह प्रादेशिक जल सीमा, संलग्न क्षेत्र और अन्य आर्थिक क्षेत्र, ये तीन शब्द आपने जो है कि जरूर सुने होंगे, ठीक है। इनको देखिए, इसका क्या मतलब, यहां पर आइए। तो देखिए हमने कहा इन बाउंड्री के इंपॉर्टेंस को आपको बताया। अब देखिए यहां पर क्या है कि यह इस तरह से आप क्या करिए, एक रेखा ऐसे खींचिए। अब जब इस तरह से आप रेखा खींचेंगे तो जो सबसे बाहर निकले हुए क्षेत्र हैं उनको मिलाकर इस तरह से एक रेखा खींच दीजिए। इसी को बोलते हैं आधार रेखा, इसको बोलते हैं आधार रेखा। जो आप आधार रेखा खींच देंगे तो इसके बाहर का ये जो जलीय क्षेत्र है, आखिर इस जलीय क्षेत्र पर किसका नियंत्रण होगा, इसके लिए क्या है, एक संधि हुई है। उस संधि के तहत ही क्या किया जाता है, इसका डिमार्केशन किया। अब देखिए यहां पर श्रीलंका भी है। अगर क्या हो कि सभी देशों की सीमाएं जलीय क्षेत्र निर्धारित ना हो तो क्या होगा, विवाद बढ़ेगा, और विवाद क्या होगा, तनाव का रूप धारण कर लेगा। इसीलिए यहां पर देखिए जो हमारी प्रादेशिक जल सीमा है वह समुद्र तट से बारह समुद्री मील तक होती है। इसका मतलब क्या है, देखिए अब देखिए यहां पर यह एक हमने आधार रेखा खींची, इस आधार रेखा से इस आधार रेखा से बारह समुद्री मील तक का जो हमारा मान लो इतना एरिया है, यह क्या है हमारा, किस, इसको हम किस नाम से जानेंगे, यह हमारा है प्रादेशिक जल सीमा। यह जो प्रादेशिक जल सीमा है इसमें पूरी हमारी संप्रभुता है। संप्रभुता का मतलब है कि हम हर चीज को डिसाइड करेंगे। इस प्रादेशिक जल सीमा में कभी भी चाइना की नेवी एंटर नहीं कर सकती। अब देखो जो खुले क्षेत्र है, सागर क्षेत्र, वहां पर हर देश अपनी नेवी को लेकर घूमता रहता है। आपने सुना होगा पनडुब्बी लेकर घूमते रहते हैं। लेकिन यह जो प्रादेशिक जल सीमा है ना, इसमें कोई एंटर नहीं हो सकता। भारत की नेवी, भारत की सेना इसमें रहेंगे। इस पॉइंट ऑफ व्यू से इसका इंपॉर्टेंस। अब देखिए इस मैप को देखिए, अब सोचो कि क्या हो, यह जो आधार रेखा है, इस आधार रेखा के पास में ही दूसरे देश की नेवी आ जाए तो कितना टफ होगा। इसलिए इस पर पूरा हम अब क्या करते हैं, अपना नियंत्रण रखते हैं। उसके बाद प्रादेशिक जल सीमा से आगे चौबीस समुद्री मील तक का जो एरिया है इसको बोलते हैं संलग्न क्षेत्र। संलग्न का मतलब होता है लगा हुआ क्षेत्र। अब मान लो आपके घर से कोई लगा हुआ क्षेत्र है तो वह आपके क्षेत्र, वह आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। अगर वहां पर कोई ऐसी एक्टिविटी हुई जिसका निगेटिव इंपैक्ट आप पर पड़ सकता है तो आप उस एक्टिविटी को होने देंगे क्या?
आप उस एक्टिविटी को होने देंगे क्या? नहीं होने देंगे। और जब नहीं होने देंगे तो इसीलिए जो प्रादेशिक जल सीमा है ये इंपॉर्टेंट हो जाती। अब ये प्रादेशिक जल सीमा मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आगे जब इंडियन ज्योग्राफी में हम पढ़ेंगे तो हमारा श्रीलंका के साथ भी कुछ डिस्प्यूट दिखाई देगा। हमारे जो मछुआरे हैं जैसे उनके क्षेत्र में जाते हैं वो पकड़ लेते हैं, उनके मछुआरों को हम पकड़ लेते हैं। ठीक इसी तरह से पाकिस्तान के साथ ऐसा होता है। तो हमें दरअसल उस पॉइंट ऑफ व्यू से अपने को वहां तक ले जाना है, लेकिन उसका बेस यहीं से क्लियर होगा क्योंकि हम भारत की सामान्य जानकारी जब ले रहे हैं तो कम से कम इतना तो जान जाएं कि आखिर हमारा देश कहां कहां पर क्या नियंत्रण रखता है। उसके बाद होता है अनन्य आर्थिक क्षेत्र, जो कि 200 मील तक होता है, 200 समुद्री मील तक। 200 समुद्री अनन्य आर्थिक क्षेत्र का मतलब है ऐसा क्षेत्र है जो लगभग एक ओपन सागर की ओर है, जहां पर भारत क्या कर सकता है, रिसर्च वगैरह कर सकता है, यहां पर कोई संसाधन है तो उसकी खोज कर सकता है। तो यह हमारा क्षेत्र। भारत के राज्यों में जो सर्वाधिक सीमा है, जैसे कि हमने कहा गुजरात का है, और गुजरात में कितना है, इतना। जबकि केंद्र शासित के रूप में सबसे ज्यादा जो हमारी सीमा लगती है वो किस तटीय सीमा किसकी है, अंडमान निकोबार की, अंडमान निकोबार की। और कितनी है, वह इतनी है। आप देखो अंडमान निकोबार को आप देख लो। अब देखो अंडमान निकोबार एक पतला सा एरिया, ये देख रहे हो, तो इसकी जो सीमा है वह हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। गुजरात की हमने पहले ही दिखा दिया था, उसकी लंबाई को यहां पे क्या कीजिएगा, नोट कर लीजिए। भारत की स्थलीय सीमा हमने यहां पर बता ही दिया था, जलीय सीमा हमने इसको आपको बता ही दिया था, ठीक है। एक चीज यहां पर और आई, आप देखिए एक सेकंड, हाँ, भारत की जो जलवायु है आप इसको देखिए, यहां पर फिर से बहुत इंपॉर्टेंट समझने वाली चीज है। भारत की जो जलवायु है इसमें देखिए जलवायु का निर्धारण कैसे होता है। जैसा कि हमने कहा मैं फैक्ट आपको सब दूंगा जो किसी भी किताब में नहीं होंगे, इतने ज्यादा फैक्ट हैं। अभी तो देखो फैक्ट तो हमने स्टार्ट किए हैं, अभी हमारे आपके पास स्लाइड आई कितनी है, 2 से 3 स्लाइड आई हैं। ये देख रहे हो कितना कुछ बचा हुआ है, ये बहुत कुछ बचा हुआ है, ये देख लीजिए बहुत कुछ बचा हुआ है, सब कुछ आपको मिलेगा। ये पूरा पीडीएफ मैं आपको दूंगा जब क्लास कंप्लीट हो जाए। कहां पर मिलेगा पीडीएफ? ये पीडीएफ आपको मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। और टेलीग्राम चैनल का लिंक कहां दिया गया है? वीडियो के डिस्क्रिप्शन, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, सुनील वर्मा अनअकैडमी करके एक चैनल का लिंक होगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको क्या होगा, यह मिल जाएगा। क्लियर है? लेकिन अभी बहुत कुछ बचा हुआ है, समझते हुए हम जब चलेंगे तब हम दरअसल इस पर कमांड अपनी स्थापित कर पाएंगे। एक सेकेंड, तो देखो अब आते हैं हम जलवायु वाले बात पर। तो हमने यह देख लिया कि भारत का अक्षांशीय विस्तार कहां से है, 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री इतना तक है। अब आप क्या करो, यहां पर इस, ये देखो हमारी पृथ्वी, ये 0 डिग्री विषुवत रेखा और ये रहा आपका कर्क रेखा। तो जो एक, जो क्षेत्र कर्क और मकर रेखा के बीच में आते हैं, ये कर्क रेखा हो गया ये हो गया मकर रेखा, ठीक है। तो जो क्षेत्र कर्क और मकर रेखा के बीच में आते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, उष्णकटिबंध। तो अब मुझे एक चीज बताओ कि क्या भारत का, भारत का यहां पर देखो, यहां पर ऐसे एक रेखा खींच दो, ये रहा आपकी कर्क रेखा। तो भारत का यह वाला एरिया किसमें आएगा? यह आएगा उष्णकटिबंध में, यह आएगा उष्ण। और यह जो एरिया है यह किसमें आएगा? यह आएगा उपोष्ण कटिबंध में। अब प्रश्न आएगा सर कटिबंध आप क्यों बता रहे हो? तो देखो जो उष्ण कटिबंध है यह क्या क्षेत्र माना जाता है? यह अधिक गर्म क्षेत्र माना जाता है। यहां पर गर्मी क्या होगी? ज्यादा पड़ेगी। गर्मी के अनुसार ही फसलें, वनस्पतियां, वहां के जीव क्या होंगे? हमें अलग रूप के दिखाई देंगे। वहां पे वर्षा का पैटर्न भी अलग होगा, मात्रा भी अलग होगी। और जब हम उपोष्ण कटिबंध का बात करते हैं तो हम ऐसे क्षेत्र की बात कर रहे हैं जहां पर टेम्परेचर क्या है, उतना अधिक नहीं है। तो भारत की जो जलवायु है आपको इसमें कई विविधता दिखाई देगी। पहला तो यह है कि विषुवत रेखा से यह जो कर्क रेखा के बीच वाला भाग है यहां पर बहुत ज्यादा गर्मी दिखाई देगी और इस गर्मी का ही प्रभाव यहां के वनस्पति, यहां के जीवों पर आपको देखने को मिलेगा। लोगों के रूप में आप देखोगे तो साउथ के जितने लोग होते हैं उनका जो कलर होता है वो डार्क होता है। उसके पीछे क्या है? ज्योग्राफी है। आप जैसे जैसे नॉर्थ में बढ़ते हो ठंडे एरिया में इनका जो कलर होता है वो क्या होता है? फेयर होता है। अर्थात अगर हम जलवायु के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भारत का जो जलवायु है वो लगभग दो रूप में हमको दिखाई देता है। कौन से रूप में? एक गर्म, एक ठंडा। उसके बाद आप आओगे तो यहां पर आपको क्या मिलेगा? हिमालय पर्वत। और ये जो हिमालय पर्वत है, जो हिमालय पर्वत है यह कोई छोटा मोटा कम ऊंचा पर्वत नहीं है। इसकी ऊंचाई क्या है? इसकी ऊंचाई क्या है? काफी ज्यादा है। और जब इसकी ऊंचाई क्या है, काफी ज्यादा है, तो इसी के कारण ऊंचाई जब क्या है ज्यादा है तो इसके कारण यहां का टेम्परेचर क्या होगा, अलग देखने को मिलेगा। वहीं आप यहां पर आ जाओ तो यह हमारा थार वाला क्षेत्र, ये आपका थार वाला क्षेत्र, और जो थार वाला क्षेत्र है इसका जलवायु क्या होगा, अलग दिखाई देगा। यहां पर आ जाओ, यह पर्वतीय क्षेत्र, यहां की जलवायु अलग दिखाई देगी। यहां पर आ जाओ, यह पश्चिमी घाट पर्वतीय क्षेत्र, यहां की जलवायु अलग दिखाई देगी। इससे हमें क्या पता चला कि जैसा कि मैंने पहला पॉइंट आपको बताया था कि भारत क्या है, एक विशाल देश है, उस विशाल देश में जलवायु देखो कितनी अलग-अलग है। तो हमें क्या करना है, इसकी लोकेशंस के हिसाब से, इसके अक्षांश के हिसाब से हमें इसकी जलवायु को भी अच्छे से समझना होगा। ठीक है, तो ये जो फैक्ट है ना, इनको हम बाद में लेंगे, ये जो फैक्ट है इनको हम बाद में लेंगे। ठीक है, ये जितने फैक्ट्स हैं, ठीक है, यहां पर हाँ ये जो फैक्ट है ये आप बहुत इंपॉर्टेंट हैं जिनको हमें अभी इंटरलिंक करना है। देखो मैं फैक्ट देने को सब दे दूंगा, लेकिन मैं बस यही प्रयास कर रहा हूं, जैसा कि अभी तक जो लोग स्टार्टिंग से जुड़े हुए, कि फैक्ट को रटना ना पड़े, हमें उसको समझ हो, उसके पीछे के कॉन्सेप्ट को समझे। तो हर फैक्ट का एक स्थान आएगा, मैं वहीं पर आपको दूंगा।
मेरी क्लास में सिर्फ बने रहिए, आप देखिएगा आपकी इंडियन ज्योग्राफी का लेवल कहां से कहां पहुंचने वाला। क्लियर है? क्लियर है? चलिए आगे बढ़िए, यहां पर आइए। तो आप देखिए, यह हम अपना जो देश देख रहे हैं, इसमें अगर देखेंगे तो यह हमारा जो देश है, जैसा कि हमने कहा कि पूरे वर्ल्ड का कितना है, लगभग 2.4%। और आपने जनसंख्या क्या बताया कि सर हमारे यहां जनसंख्या 17% से अधिक है, है ना, पूरे वर्ल्ड की। इससे हमें क्या पता चला कि इंडिया की जनसंख्या, यहां पर जो क्षेत्र है उस पर जनसंख्या का दबाव। इसमें भी देखो हमारे यहां जो मैदानी क्षेत्र का विस्तार है लगभग 43% है। अब देखो मैदानी क्षेत्र आपको कहां देखने को मिलेगा, मैदानी क्षेत्र आपको यहां से इस तरह से या इस रूप में, ये आपको एक मैदानी क्षेत्र देखने को मिलेगा। यहां पर यह मैदानी क्षेत्र, यहां पर यह मैदानी क्षेत्र, और ये जो थार का मरुस्थल है ये भी क्या होगा, एक आपको मैदानी क्षेत्र। तो भारत के कितने परसेंट एरिया पर मैदानी क्षेत्र का विस्तार है, 43%। लेकिन यहां पर एक क्लियर कर दूं कि जैसे ही हम मैदानी क्षेत्र सुनते हैं, इसका मतलब क्या है कि भारत का यह एरिया क्या है, सापेक्षिक रूप से समतल है। मैदान किसको कहते हैं, जिसका ढाल क्या हो, सीमित हो, ऐसा ना हो कि कहीं ऊपर नीचा उठा हुआ भाग। जो बारीक कणों से बनी हुई मिट्टी के जो क्षेत्र होते हैं उनको मैदानी क्षेत्र बोलते हो। यहां पर आप देखेंगे तो आपको सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र, ब्रह्मपुत्रा नदी तंत्र, इन नदियों के तंत्र के द्वारा, इधर दक्षिण भारत की नदियों के द्वारा क्या किया गया है, मैदानी क्षेत्र का विस्तार किया। और टोटल एरिया के कितने, 43% भाग पर क्या है, मैदान। लेकिन यहां पर स्पष्टीकरण, इस पूरे मैदानी एरिया का सभी क्षेत्र, सभी क्षेत्र कृषि योग्य नहीं है, सभी क्षेत्र कृषि योग्य नहीं है। इसका मतलब क्या है कि भले ही मैदानी क्षेत्र इतना हो, लेकिन क्या हम इस एरिया में बहुत ज्यादा कृषि कार्य कर पाते हैं क्या? या ये जो मैदानी क्षेत्र है इस पर हर जगह हम सिर्फ कृषि कार्य कर रहे हैं, वहां पर हमने अन्य आधारभूत संरचनाएं, हमने घर, सड़क, मकान नहीं बनाए हैं क्या? इससे क्या पता चलता है कि मैदानी क्षेत्रों में जहां पर हम कृषि कार्य करते हैं वहीं पर जनसंख्या घनत्व भी ज्यादा है, इसी के लिए कृषि भूमि हमारे लिए कम हो जाती है। फिर उसके बाद आते हैं पठारी क्षेत्र। पठारी क्षेत्र देखो, ये रहा आपका पठारी क्षेत्र। ये जो पठारी क्षेत्र आप देख रहे हो, इसका विस्तार कितना है, वह 27.7% भाग पर है। जो पहाड़ी क्षेत्र है उसका विस्तार 18.6%। अब आप यहां के पहाड़ी वाले, सॉरी, अब देखो पहाड़ी का मतलब होता है जो पर्वत से थोड़ा सा नीचे हो, अर्थात देखो पर्वत क्या होते हैं, ऐसे भाग होते हैं जो अपने समीपवर्ती क्षेत्र से क्या हो, काफी ऊंचे हो, उनके ढाल क्या हो, खड़े। तो पर्वत आप देखोगे यहां पर दिखाई देंगे, लेकिन उसके दक्षिण में आपको यहां पर अरावली, यहां पर बहुत से जो है कि पहाड़ी क्षेत्र मिलेंगे। तो पहाड़ी क्षेत्र का विस्तार इतना है, पर्वतीय क्षेत्र का विस्तार इतना है। इससे निष्कर्ष क्या निकला, इससे हम क्या समझे, इससे हम यह समझें कि जो भारत है, भारत है, इस भारत में क्या है, पर्वत, पहाड़, नदी, मैदान, घाटियां सब कुछ है। और जब सब कुछ है तो हर चीज की विशेषता हमको यहां पर समझनी है। पर्वतीय क्षेत्र जो हम देख रहे हैं जिसका विस्तार इतना है, यहां के क्लाइमेट को हमें समझना होगा, यहां के वेजिटेशन को समझना होगा, यहां के एनिमल्स को हम समझेंगे, पहाड़ी क्षेत्र के जो वहां पर कार्य हो रहे हैं उनको समझेंगे, जो पठारी क्षेत्र है इसी पठारी क्षेत्र से हम खनिज संसाधन प्राप्त करते हैं, इसको समझना होगा। मैदानी क्षेत्र है, इस मैदानी क्षेत्र के इंपॉर्टेंस को भी हमें क्या करना होगा, समझना होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों, आप लोग कोई दूसरी क्लास तो नहीं है बच्चों, आप लोग कोई दूसरी क्लास तो नहीं है, प्लीज एक बार कंफर्म कीजिए, आप लोग कोई दूसरी क्लास तो नहीं है? अगर दूसरी क्लास हो तो हम आगे की कल करें, नहीं है कोई बात नहीं, ठीक है, चलिए हम क्लास को आगे बढ़ाते हैं। गुड, एक सेकेंड, तो देखिए एक सेकंड बच्चों प्लीज, एक मिनट, हाँ <clears throat> ये देखिए हमने भारत के परिचय को हमने समझा और भारत के परिचय को हमने समझते हुए इसके इस फैक्ट्स, इतने जो फैक्ट्स हैं इनको कवर कर लिया हम लोगों ने, ये जो फैक्ट्स हैं इनको हमने कवर कर लिया, यह फैक्ट्स हमने कवर कर लिए, ठीक है। अब आ जाते हैं हम अपने मानक समय पर और मानक समय के कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं, ठीक है। उसके बाद भारत उसके पड़ोसी देशों को देखते हैं हम लोग। फिर देखो यह जो रेखाएं हैं ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इनको देखेंगे, प्रमुख जल संधियां देखेंगे अर्थात जल क्षेत्र देखेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर भारतीय राज्यों की सीमा से संबंध देशों की संख्या देखेंगे, यहाँ पर फ्रांस के अधीन जो क्षेत्र थे कब कब मिलाए गए उनको देखेंगे। इन सब चीजों को हम समझेंगे, ठीक है बच्चों। चले यहाँ पर ये सब चीजें इसलिए बता दिया हूं ताकि आपको पता रहे कि अभी क्लास कितनी बची है, ठीक है, क्लास कितनी बची है आपको पता रहे। अब आ जाते हैं मानक समय पर। अब देखो मानक समय क्या होता है, मानक समय से तात्पर्य क्या है, तात्पर्य। अब एक बात बताओ, ये हमारा देश है, ठीक है, कोई व्यक्ति यहां बिहार में है, मान लीजिए यहां पर रामू नाम के व्यक्ति हैं, यहां पर एक व्यक्ति है श्यामू, एक मिनट, श्यामू गलत हो गया, श्यामू, ठीक है, यहां पर रामू है, श्यामू है, ये दो लोग हैं। इनकी घड़ी में, इनकी घड़ी में क्या टाइम हो, कैसे डिसाइड करेंगे? एक व्यक्ति यहां पर भी हो सकते हैं, यहां पर भी हो सकते हैं। आप बताइए, तो इसके लिए क्या होता है कि हम लोग क्या करते हैं, हर देश अपना एक मानक समय अपनाता है। वो मानक समय ही क्या होता है, पूरे देश का समय होता है। अदरवाइज सोचिए, आपको पता है कि सबसे पहले जो स्थान जितना पूरब में होगा सूर्योदय सबसे पहले वहीं होता है। इंडिया के संदर्भ में भी देखिए तो देखिए, मैं आप ही लोगों ने मुझे बताया कि सर यहां से लेकर यह जो गुजरात का सबसे पश्चिमी भाग है और यहां तक लेकर आप लोगों ने क्या बताया, यहां पर देशांतरी विस्तार कितना है, देशांतरी विस्तार का जो अंतर है वह कितना है, 30 डिग्री का है। तो यहां पर क्या होगा, 30 डिग्री का मतलब है कि यहां पर जब सूर्योदय हो गया है उसके 2 घंटे बाद यहां पर क्या होगा, सूर्योदय होगा, 2 घंटे बाद सूर्योदय होगा। तो आखिर हम दोपहर कब माने, शाम कब माने, हमारे यहां जो ऑफिशियल वर्क होंगे वह किस आधार पर होंगे, इसी सब चीजों के लिए क्या करते हैं हम मानक समय के कॉन्सेप्ट को अपनाते हैं, जिससे पूरे देश में जितना भी परिवहन होता है, जितने भी कार्य होते हैं, उन सभी कार्यों का संचालन इसी समय के अनुसार किया जा सके। यहां वाला व्यक्ति हमसे 2 घंटे मान लेते हैं, हम यहां पर रहते हैं, यहां वाले व्यक्ति के लिए 2 घंटे पहले क्या हो चुका है, सूर्योदय हो चुका है। 2 घंटे में वो क्या होता है, नाश्ता वास्ता कर लेता, फिर कहता हम तो अब काम पर जाएंगे। यह व्यक्ति अभी सो रहा है, यह व्यक्ति क्या कर रहा है, अभी सो रहा है, तो इसके लिए क्या होगा, सूर्य। तो इसीलिए मानक समय के कॉन्सेप्ट को अपनाया गया। देखिए मानक याम्योत्तर रेखा से, यानी हमारे यहां पर क्या है, जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है वह क्या करती है, भारत के लगभग मध्य भाग से। आपको हमने क्या बताया था, देखिए इसका अक्षांशीय विस्तार आपको मैं दिखा देता हूं, जिससे फिर से आपका देखिए देशांतीय विस्तार कहां पर ये रहा, अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट के बीच वाला जो स्थान है वो कौन सा होगा। तो आप ही ने कहा आप क्या करो, इधर से, अर्थात यह अरुणाचल प्रदेश की लोकेशन, इधर से इधर आओ और इधर से इस तरफ, बीच में जो रेखा मिलेगी हम उसी को क्या मानेंगे, मानक यामोत्तर रेखा मान लिया है हमने। तो देखो क्या लिखा है, अगर आप देखेंगे तो हमारे यहां जो साढ़े बयासी डिग्री रेखा है, जो साढ़े बयासी डिग्री रेखा है, वही रेखा क्या है, हमने यहां पर यह रेखा ऐसे खींच दी, तो वही रेखा क्या है, अर्थात आधी दूरी हम इधर से चलकर आए, आधी दूरी हम इधर से चलकर आए, जो बीच में हमारी रेखा मिली जिसका नाम है जो देशांतरी रेखा, वो कौन सी है, साढ़े बयासी डिग्री। इसको साढ़े बयासी डिग्री रेखा, यही क्या है हमारी मानक रेखा। इसी देशांतर पर समय को देश का मानक समय हम लोग मानते हैं। ये जो रेखा है कहां से, इलाहाबाद और कुछ किताबों में आपको मिर्जापुर का भी जिक्र आएगा, वहां से होकर यह क्या करती है, गुजरती है। कौन कौन से राज्य से होकर गुजरती है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो देखो यहां पर उत्तर प्रदेश देख लीजिए, मध्य प्रदेश देख लीजिए, छत्तीसगढ़ देख लीजिए, उड़ीसा देख लीजिए, आंध्र प्रदेश, यह रेखा गुजर रही। यही रेखा क्या है आपकी मानक समय। अर्थात जब यहां पर दोपहर के 12 बजेंगे तभी सभी जगह पर व्यक्ति चाहे यहां पर हो, यहां पर हो, यहां पर हो, उसके भी घड़ी में 12 तभी क्या होगा, बजेगा। आगे बढ़िए, क्योंकि भारत का जो मानक समय है वह ग्रीनविच से क्या है 5 घंटे 30 मिनट आगे है। इसी के कारण क्या है हमारे यहां का जो समय है वह क्या होगा आपको अ, अ, जो है कि आगे दिखाई देगा। आगे का मतलब क्या है? आगे का मतलब यह है कि हमारे यहां क्या होगा, सुबह पहले हो जाएगी, वहां पर सुबह क्या होगी, बाद में होगी। कितने का अंतर है? 5 घंटे 30 मिनट। 5 घंटे 30 मिनट क्यों? क्योंकि क्या है हमने अपनाया है साढ़े बयासी डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री। और साढ़े बयासी डिग्री आपको पता है, जैसे आप पता है पंद्रह घंटे पंद्रह मिनट में क्या होता है, पंद्रह डिग्री अक्षांश पर एक घंटे का अंतर आता है। तो आप इस तरह से जोड़ेंगे तो पंद्रह इंटू पांच कर दीजिए पिछहत्तर, ठीक है, पंद्रह इंटू पांच पिछहत्तर डिग्री हो गया। और फिर साढ़े सात डिग्री और जोड़ दीजिए तो इसी से पता चल जाएगा कि हमारा समय क्या है, साढ़े पांच घंटे आगे, ठीक है। उल्लेखनीय है कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनमें अधिक, जिनका विस्तार क्या है, पूरब से पश्चिम क्या है, अधिक है। इसके लिए क्या करते हैं, अधिक मानक समय को अपनाते हैं। ये जो मानक समय का कॉन्सेप्ट है, ये इसको क्या करूंगा मैं, जो वर्ल्ड ज्योग्राफी की हमारी क्लास होती है उसमें समझाऊंगा। बस यहां पर इंडिया के रेफरेंस के तौर पर हमने आपको यहां पर बता दिया। अब देखिए हमारे यहां एक जो रेखा है उसको देख लीजिए। क्योंकि हम देखिए रेखाओं को देख रहे हैं तो हमने मानक रेखा देख लिया, अब हम कर्क रेखा को देख लेते हैं। तो जो कर्क रेखा है इसका वैल्यू कितना है, साढ़े साढ़े तेईस डिग्री। कर्क रेखा को अगर आप देखेंगे तो ये कहां से रेखा खींची जाती है, साढ़े तेईस डिग्री। साढ़े तेईस डिग्री देखिए इसमें तो नहीं लिखी है, लेकिन अगर आप क्या करेंगे इसको यहां से ऐसे खींचेंगे तो इस तरह से ये रेखा, सॉरी ऊपर से थोड़ा सा जाएगी, इस तरह से रेखा जाएगी। तो साढ़े जो तेईस डिग्री रेखा है कर्क रेखा, यही क्या है, कर्क रेखा हमारे राज्यों से गुजरती है और लगभग ये भारत को दो भागों में क्या करती है, डिवाइड करती है। कौन कौन से राज्य हैं, आठ राज्य हैं। कौन से, गुजरात देख लीजिए गुजरात, उसके बाद राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। एक सेकंड, देखिए तो सबसे पहले गुजरात को देख लीजिए, ठीक है, राजस्थान का जो यह वाला एरिया है इसको देख लीजिए, फिर आप इसको मध्य प्रदेश को देख लीजिए, फिर आप यहां पर छत्तीसगढ़ वाला एरिया देख लीजिए, फिर आप झारखंड का यह वाला क्षेत्र, ये देखिए रांची है ना, यहीं से पास से होगा, उसके बाद पश्चिम बंगाल देख लीजिए, फिर क्या करिए त्रिपुरा और मिजोरम, ये जो राज्य हैं इनसे होकर क्या हो रही है, हमारी जो रेखा जा रही है, इसी रेखा को हम क्या कह रहे हैं, कर्क रेखा कह रहे हैं। अब मैंने कहा कि कर्क रेखा से दक्षिण वाला जो भाग है आपको हमने कहा वह किस में आएगा, उष्णकटिबंध में आएगा। उष्णकटिबंध में आने का मतलब है कि यहां पर जो हवाओं का डायरेक्शन है कुछ और होगा, यहां का टेम्परेचर कुछ और होगा, यहां का वेजिटेशन क्या होगा कुछ और होगा, और ऊपर की कंडीशन क्या होगी अलग होगी। ऊपर क्या है, यह उपोष्णकटिबंध वाला क्षेत्र है जहां पर इतनी गर्मी नहीं पड़ती, ठीक है। तो देख लीजिए कर्क रेखा भारत को दो बराबर भागों में बांटती है। उत्तरी भाग को हम उपोष्णकटिबंध में रखते हैं और दक्षिणी भाग को उष्णकटिबंध में रखा जाता है। दोनों की क्लाइमेट अलग है। कैसे क्लाइमेट अलग है, क्लाइमेट वाले चैप्टर में हम इसको पढ़ेंगे। कर्क रेखा की जो सर्वाधिक लंबाई है वह आपको कहां मिलेगी, मध्य प्रदेश। क्योंकि देखिए यहां पर, यहां पर मध्य प्रदेश की क्या है, चौड़ाई यहां पर ज्यादा है, इसीलिए मध्य प्रदेश में इसकी सर्वाधिक लंबाई। और सबसे कम लंबाई कहां मिलेगी, वह आपको राजस्थान। क्योंकि जो राजस्थान वाला यह जो एरिया देख रहे हैं, बस एक छोटा सा एरिया इसको क्या करता है, टच करता है। और यहीं पर एक जो शहर है वह काफी इंपॉर्टेंट है, वह है रांची। और देखेंगे तो यह जो इस तरह से यह रेखा जाती है, यहीं पर रांची क्या कर्क रेखा झारखंड के रांची शहर से होकर क्या करती है, गुजरती। क्लियर हो गया यहां तक। अब यही जो कर्क रेखा है ये क्या करती है, हमारे क्लाइमेट के जो उसका वितरण है उसके स्वरूप को निर्धारित करती। यहां तक क्लियर, यहां तक क्लियर। तो बच्चों अभी बहुत कुछ बचा हुआ है, बहुत कुछ बचा हुआ है, इसको हम लोग क्या करेंगे कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट सूचना है सर, पीडीएफ कहां मिलेगी? तो देखो पीडीएफ मिलेगी मेरे टेलीग्राम चैनल पर जिसका नाम है सुनील वर्मा अनअकैडमी। उस टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। अगर आपको क्लासेस अच्छी लगी हो या लगे कभी, अगर आपको हो कि सर हमें तो पूरा ज्योग्राफी में मास्टर बना दो, आप आप ज्योग्राफी हमें इतना पढ़ा दो कि जिससे क्वेश्चन सब इजी हो जाए, तो मेरे बहुत सी क्लासेस यूट्यूब पर ऑलरेडी पड़ी हुई हैं, इन सभी की प्लेलिस्ट मैं अपने टेलीग्राम पर डालता रहता हूं, आप उसको देख लीजिए। दूसरा, अगर आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप यूज करते हैं तो वहां पर भी मुझे फॉलो कर लीजिए। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर भी मैं एनसीईआरटी ज्योग्राफी की पढ़ा रहा हूं, वहां पर आप मुझसे एनसीईआरटी पढ़ लेंगे। और जिन लोगों के पास Subscription है तो वहां पर मेरे चार प्लस कोर्स चल रहे हैं, आप उन चारों प्लस कोर्सेज को क्या कर सकते हो, आप देख सकते हो। अनअकैडमी प्रोफाइल, अनअकैडमी का जो प्रोफाइल लिंक है वो भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उसको क्या कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। यूट्यूब पर एक क्लासेस पड़ी हैं, इनकी पीडीएफ, इनका जो पूरा प्लेलिस्ट है मैं टेलीग्राम पर डालते रहता हूं। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन। बहुत से बैच चालू हो रहे हैं, अधिकांश बैच का मैं भी हिस्सा हूं, इसीलिए आप एडमिशन ले सकते हैं। जब भी आप एडमिशन लेंगे आपको क्या करना होगा, एक कोड यूज करना होगा, और वह कोड क्या है, सुनील भी। सुनील भी जैसे कोड यूज करेंगे आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा, मेरा गाइडेंस भी मिल जाएगा। और चूंकि मैं प्लस कोर्सेज पे ऑलरेडी चार कोर्स चला चुका हूं, आप वहां पर क्वालिटी भी देख लेना। जब आपको अल्टीमेट क्वालिटी लगे तो आप क्या करना, मेरा गाइडेंस प्राप्त कर लेना। ठीक है बच्चों, बाकी हम कल बात करते हैं। इस सेशन को हम कल आगे बढ़ाएंगे और प्रयास करेंगे एक शानदार तरीके से इस कोर्स को कंप्लीट किया। आपके लिए इंपॉर्टेंट सूचना यह है कि जिनके पास एटलस नहीं है वो किसी न किसी पब्लिकेशन का एटलस जरूर लें। एटलस आपके लिए क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है, एटलस जरूर लेना। ठीक है बच्चों, प्लीज अगर आप लोगों को एक आपको सूचना है कि अगर आप चाहते हैं कि सर की क्लास, सर की मेहनत अच्छी लग रही है, समझ में आ रहा है, चीज़ों को मैं समझाऊंगा, मैं कभी भी रटाने पर भरोसा नहीं करता हूं। अगर आपको क्लासेस अच्छी लगे हो तो प्लीज़ अधिक से अधिक दोस्तों के साथ लिंक को शेयर कीजिएगा, मुझे थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा। बाकी आपके लिए आपका educator आपसे ज़्यादा मेहनत बच्चों कर रहा है। हमारा उद्देश्य एक ही है, वह यह है कि हमारे साथ जो आपने सफ़र स्टार्ट किया है उसको सिलेक्शन में कन्वर्ट किया जाए। तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं। आपको कोई भी कोर्स लेना हो, प्लस कोर्स लेना हो, आइकॉनिक कोर्स लेना हो, कोई भी कोर्स लेना हो, डायरेक्ट आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए इस क्लास में इतना ही। Thank you so much, thank you.